Hello my beautiful soul family, hope कि आप सभी लोग अच्छे हैं और अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं। यूनिवर्स से मेरा ये प्रे है कि आप सभी लोगों के सारे विशेष पूरे हो जाए और जैसी ज़िंदगी आप चाहते हैं वैसी ज़िंदगी आपको एग्जैक्टली मिले। वेल, आज का जो हमारा टॉपिक है वो सच में बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल एंड डिटेल रीडिंग होने वाली है। आपने देख रखा होगा लेकिन मैं फिर भी आपको बता देती हूँ। आपका टॉपिक है कि आपकी शादी जिस पर्सन से होगी वो पर्सन कौन है, who will you marry, ठीक है, और आपकी मैरिड लाइफ जो है वो कैसी रहने वाली है। ये दोनों पॉइंट यहाँ पे क्लियर होगा। और जो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे देखने वाले हैं वो ये है कि कभी भी आप किसी टैरो रीडर या फिर एस्ट्रोलॉजर के पास जाते होंगे तो लोग कहते होंगे कि शायद तुम्हारा शादी के बाद किस्मत चमक जाएगा, ठीक है, बहुत ज़्यादा गुड फॉर्च्यून, ग्रेट फॉर्च्यून को एंजॉय करोगे। तो क्या ये सच में आपके साथ भी होने वाला है? क्या आपका भाग उदय होगा आफ्टर मैरिज? ठीक है, तो यहाँ पे ये चीज़ मैं आपको डिटेल में बताऊंगी कि शादी के बाद आपके लाइफ में किस तरह के चेंजेस होंगे, बदलाव होंगे, ठीक है, और जो पर्सन होंगे वो आपके लाइफ में क्या ट्रांसफॉर्मेशन लेकर आएंगे। तो डेफिनेटली यहाँ पे ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और डिटेल में मैं बताऊंगी कि इन लॉज जो है किस तरीके से आपके करियर पे, प्रोफेशन पे और आपके मैरिड लाइफ पे इफेक्ट डालेंगे और आपके पर्सन जो futurespouse होंगे वो खुद कैसा इफेक्ट डालने वाले हैं आपके लाइफ पे, ठीक है। तो भाग्योदय होगा या नहीं आफ्टर मैरिज ये भी आपको पता चल जाएगा और कैसे पर्सन से शादी होगी, कौन से कंट्री, कौन से स्टेट, ये सब कुछ मैं आपको बताऊंगी। और यहाँ पे एक ब्यूटीफुल पॉइंट मैंने ऐड किया है वो ये है कि आपके पर्सन का लव लैंग्वेज क्या होगा, ठीक है, आपके जो पर्सन है उनका बिहेवियर क्या होगा, कैसे वो इंसान आपको ट्रीट करने वाले हैं और क्या लव लेटर देना चाहते हैं, प्रोफेशन वगैरह हो गया, सॉन्ग्स हो गया, वो सब कुछ मैं आपको डिटेल में बताऊंगी। सो, बिल्कुल पॉजिटिव हो जाइए और जल्दी से लाइक एंड सब्सक्राइब करके अलाइन हो जाइए, ठीक है। और personal reading के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे Gmail और इंस्टा आईडी के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे शो कर दिया है। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Gmail एंड इंस्टा आईडी का जेन्युइन लिंक है, उसे क्लिक करेंगे तो आप जेन्युइन इंस्टा आईडी पे पहुंच जाएंगे, ठीक है। और किसी भी टॉपिक पे आप personal reading ले सकते हैं। देखिए, एक मैंने ऑफर रखा है आप सभी के लिए कि इस मंथ का आपका डिस्काउंट ऑफर आज से ऑन हुआ है और ये कुछ दिनों तक रहेगा, ठीक है, वो मैं आपको आगे आने वाले टाइम में बता दूंगी। तो अगर आप चाहें तो बुकिंग कर सकते हैं, किसी भी टॉपिक पे रीडिंग ले सकते हैं, डिटेल रीडिंग मिलेगी और दुनिया के किसी भी कोने में हो आप अपना personal reading बुक करा सकते हैं। और किसी भी टॉपिक पे मैरिज हो, लव लाइफ हो, करियर हो, हेल्थ हो, पास्ट लाइफ रिग्रेशन हो। देखिए, ये डिस्काउंट ऑफर जो है ये आपके अकॉर्डिंग होगा, ठीक है। मतलब लोग जो है अपनी personal reading नहीं ले पाते, तो आप जैसे बोलोगे वैसे आपको ये डिस्काउंट ऑफर मिलेगा और आप अपनी personal reading बुक कर सकते हो। ये बहुत बड़ा ऑफर है, तो जल्दी जल्दी अपनी बुकिंग कीजिए, ठीक है। वेल, यहाँ पे मैं बता देती हूँ कि ये जो रीडिंग है आपकी टाइमलेस रीडिंग होगी, मेल हो फीमेल हो, फर्स्ट सेकंड थर्ड मैरिज वाले हो, आप सभी लोग इस रीडिंग को देख सकते हैं और कभी भी देख सकते हैं, टाइमलेस रीडिंग है, ठीक है, कोई भी एज ग्रुप वाले देख सकते हैं। रीडिंग को शेयर ज़रूर कर दीजिए क्योंकि इससे आपका कर्म अच्छा होगा, ठीक है। सो अब मैं आपको बताऊंगी कि आप सभी को पाइल सिलेक्शन कैसे करना है। पहले मैं आपको बताने वाली हूँ, फिर मैं आपको पॉज करके दिखाऊंगी ताकि अपना समय लेके आप लोग सेलेक्ट कर पाए। सबसे पहली बात, आपका बर्थडे जनवरी टू जून के बीच में आता है, तो पाइल वन आपकी रीडिंग होगी और पाइल वन के लिए जो कार्ड है वो है आपका women holding a heart. This is for pile one, ठीक है। पाइल टू, अगर आपका बर्थडे जुलाई से दिसंबर के बीच में आता है तो पाइल टू आपकी रीडिंग होगी। यहाँ पे दो पाइल है आपका और जो आपके लिए कार्ड है वो है आपका Door to Romance का। This is for pile two, ठीक है। जो भी कार्ड आपको अच्छा लगे आप इंट्यूटिवली सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्टली अपने बर्थ मंथ के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टाइम स्टैम्प ऑफ कोर्स दिया गया है, उसे क्लिक करेंगे तो आप अपने पाइल पे पहुंच जाएंगे और अच्छे से पूरी रीडिंग को देखिए, पूरा देखिए, क्योंकि बहुत सारे रेमेडीज़, गाइडेंस, क्योंकि शादी का योग नहीं बनता है, है ना, बहुत सारे लोगों का, तो वो भी मैं आपको बता दूंगी कि कैसे आप कुछ छोटे मोटे रेमेडीज़ करके भी सब कुछ ठीक कर सकते हैं, अपने मैरिड लाइफ को अच्छा बना सकते हैं या जल्दी से जल्दी मैरिज कर सकते हैं। ओके, सो मैं आपको पॉज करके दिखाऊंगी, उसके बाद में मिलूंगी आपको आपके रीडिंग पे। हेलो पाइल वन, होप कि आप अपने बर्थ मंथ को सेलेक्ट करके आए हैं या फिर आपने सेलेक्ट किया है women holding a heart card को, ठीक है। सो यहाँ पे मैं कुछ कार्ड्स आपके लिए लेना शुरू करती हूँ और मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि आप लोग पहले अलाइन हो जाइए, ठीक है। आप एकदम परफेक्टली अलाइन हो जाइए लाइक एंड सब्सक्राइब करके, ठीक है। और 1111 टाइप भी कर सकते हैं, 444 भी टाइप कर सकते हैं। ये आपका एंजेलिक नंबर है आज का, जो कि आपके लाइफ पे ब्यूटीफुल इफेक्ट डालेगा। और देखिए personal reading पे ग्रेट डिस्काउंट आज से ऑन हुआ है और ये कुछ दिन तक रहेगा, तो अपनी रीडिंग जल्दी से बुक कर लीजिए। किसी भी टॉपिक पे आप रीडिंग लेंगे आपको ग्रेटेस्ट डिस्काउंट मिलेगा और आपके अकॉर्डिंग आपको डिस्काउंट मिलेगा। एक बहुत बड़ी बात है और बहुत बड़ा ऑफर आपके लिए निकला है, ठीक है। बहुत सारे लोग डिस्काउंट की वजह से या फिर प्राइस की वजह से नहीं ले पाते थे रीडिंग, तो आप ले सकते हैं, जैसा आप बोलेंगे वैसा होगा, ठीक है। So please God give me accurate message for my dear viewers. कैसे कांटेक्ट कर सकते हो personal reading के लिए, तो Gmail एंड इंस्टा आईडी के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Gmail एंड इंस्टा आईडी का जेन्युइन लिंक दिया गया है, उसे क्लिक करेंगे तो आप जेन्युइन इंस्टा आईडी पे पहुंच जाएंगे। यहाँ पे आपके लिए फोर कार्ड्स आ चुका है, यहाँ पे फोर कार्ड्स मैं और भी लूँगी, ठीक है। और एक्सप्लेन करके मैं आपको बताने वाली हूँ कि आपके जो पर्सन है वो कैसे होंगे, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि मैं आपको बताऊंगी चीट्स के थ्रू, लाइक फिजिकल अपीयरेंस हो गया, सॉन्ग्स हो गया, लव लैंग्वेज हो गया, सब कुछ डिटेल में। देखिए सबसे पहली बात मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि आपके जो पर्सन है उनका ज़ोडिएक साइन जेमिनाई हो सकता है, टॉरस हो सकता है, एक्वेरियस हो सकता है, सैजिटेरियस हो सकता है और कैंसर हो सकता है, ठीक है।
यहाँ पे मुझे क्लियरली ये दिखाई दे रहा है कि आपके जो पर्सन है उनको बुरी चीज़ें, बुरे लत, बुरी आदतें बिल्कुल भी पसंद नहीं है। इन शॉर्ट कहा जा सकता है कि उनको करप्शन हो गया ना, करप्शन में इन्वॉल्व हो जाना, बहुत सारे पैसे कमाना, दूसरों को भी मतलब एक्सप्लॉइट करना, यूज़ करना, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा, इन सारी चीज़ों से इस पर्सन को नफरत होगी, ठीक है। मुझे यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि ये कुछ ऐसे फील्ड में हो सकते हैं जिसको अपने आँख से देखते होंगे कि लोग यहाँ पे बहुत ज़्यादा गलत कर रहे हैं, बेईमानी कर रहे हैं, और ये बहुत ज़्यादा इनको मतलब लाइक सह नहीं पाते होंगे, वैसी वाली चीज़ मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। ऐसा हो सकता है इनका कोई ऐसा जॉब रहा होगा, ठीक है, जिसमें कि ये जो पर्सन है देखते होंगे लोग बेईमानी कर रहे हैं सामने से, तो ये जो पर्सन है उस जॉब को शायद छोड़ दिए, उस जॉब से निकल गए, क्योंकि इनको भी बहुत ज़्यादा फोर्स किया जा रहा था बेईमानी करने को। तो ये जो पर्सन है बेईमानी बिल्कुल भी पसंद नहीं करते, इनको करप्शन बिल्कुल भी नहीं पसंद है। ये ऐसे इंसान है जो कि दुनिया में प्योरिटी फैलाना चाहते हैं, ये ऐसे इंसान है जो कि दुनिया में ट्रुथ फैलाना चाहते हैं, सच्चाई फैलाना चाहते हैं और हैप्पीनेस फैलाना चाहते हैं। तो सबसे पहले मुझे यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है कि आपके जो पर्सन है वो ना बुरे लोगों को हैंडल कर पाते हैं, ना बुरे सिचुएशन में रहना चाहते हैं। ये इंसान जो है हो सकता है सब कुछ छोड़ छाड़ के फॉरेन चले गए होंगे, फॉरेन शिफ्ट हो गए होंगे, ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। फिर से इनको अपने सारे सिचुएशन को, अपने लाइफ को रिकंस्ट्रक्ट करना पड़ा होगा, ऐसा मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ। क्योंकि एक जॉब लग जाना, अच्छा स्टेबिलिटी होना, उसको छोड़ देना, उसके बाद फिर एक नया शुरुआत करना एक बहुत बड़ी बात होती है। खुद में गट्स होना चाहिए, हिम्मत होना चाहिए, बोल्ड होना चाहिए। अब आप सोच रहे होंगे ये सब मैं क्यों बता रही हूँ, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एंड बोल्ड इंसान होने वाले हैं, ठीक है। इनको झूठ से नफरत है और ये पर्सन ट्रुथ से प्यार करते हैं और ये पर्सन लोगों के साथ भला करने वाले इंसान है, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट है कि ये फॉरेनर हो सकते हैं या फॉरेन में रहते होंगे, बहुत लंबे समय से फॉरेन में रह रहे हो या वहीं जाके शिफ्ट हो गए हो, ये इच्छा है। या फिर ऐसा हो सकता है कि अभी नहीं गए हैं तो इनका प्लानिंग है बहुत जल्दी फॉरेन जाके शिफ्ट हो जाने का। हो सकता है कि शादी हो जाएगी आपकी इस पर्सन के साथ और आप दोनों फॉरेन शिफ्ट हो जाए, ऐसी वाली एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है, ठीक है। वो तो सब कुछ मैं आपको डिटेल में बताऊंगी। तो इनका ये है कि ये जो पर्सन है डेफिनेटली मटेरियलिस्टिक थिंग्स से लव करते हैं। ये चाहते हैं मेरे पास घर हो, दौलत हो, गाड़ी हो, सब कुछ हो, लेकिन एक वाइट मनी के थ्रू हो, ऐसा ये पर्सन सोचते हैं। ये person science and technology field के भी हो सकते हैं, ठीक है। इस पर्सन ने अपने लाइफ में बहुत सारे वॉयलेंस देखे हैं, बहुत सारा अप्स एंड डाउन्स, लड़ाई झगड़े, टेंशन, तनाव, ब्लेम्स, इस तरह की चीज़ें, करप्शन मैंने आपको बताया, ये सारी चीज़ें इन्होंने देखी है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके जो पर्सन है ये बहुत स्ट्रॉन्ग पर्सन होंगे मेंटली, फिजिकली तो होंगे ही होंगे और मेंटली भी ये पर्सन बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहा है। जो इंसान इतना कुछ देख चुका है बाहरी दुनिया में, वो कैसे अंदर से स्ट्रॉन्ग नहीं होगा, वो बहुत ज़्यादा अंदर से स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहे हैं। और हाँ, मैंने आपको बताया ये पर्सन एक साइंटिस्ट हो सकते हैं, ठीक है, वैसे मैं प्रोफेशन लेके आपको बता दूंगी, लेकिन हाँ मुझे दिखाई दे रहा है कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी फील्ड के ये पर्सन हो सकते हैं, डॉक्टर वगैरह भी होने के चांसेस हैं, ठीक है, मेडिकल फील्ड के भी हो सकते हैं ये पर्सन, ठीक है। ये सब फील्ड होने के बावजूद भी इस पर्सन को बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअलिटी में क्या होगा, इंटरेस्ट होगा, बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल चीज़ों में बिलीव रखते होंगे। मुझे ऐसा लग रहा है बहुत ही लिबरेटेड टाइप ये पर्सन होने वाले हैं, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा क्या होंगे, सिक्योर एंड सेफ रहने वाले पर्सन है, जल्दी किसी पे भरोसा करने वाले इंसान है नहीं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे फोर हाउस की एनर्जी है, ये पर्सन बहुत अच्छे सेफ भी हो सकते हैं, ठीक है। इनका प्रोफेशन हो सकता है या फिर इनको बहुत अच्छा खाना बनाना आता हो। एक टाइम रहा होगा जिसमें ये पर्सन शेफ का जो कोर्स होता है वो भी किए हो, ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है ये पर्सन टेलीविजन पे भी आए हो, ये भी हो सकता है। तो आपके ये जो पर्सन है ये नेम फेम भी चाहते हैं और शायद इनको थोड़ा बहुत नेम फेम भी मिला हुआ है, ऐसा मैं यहाँ पे नोटिस कर रही हूँ। सिंगर भी हो सकते हैं। तो आपके ये जो पर्सन है इनका मतलब घर, होम बहुत अच्छा होगा, एकदम होम होम जैसा ही लगता होगा, ऐसा लगता होगा कि घर होना चाहिए तो ऐसा होना चाहिए, ऐसा इस पर्सन का घर होगा, वो भी इन्होंने अपने बलबूते पे बनाया है, ठीक है। इनका कैरेक्टर भी मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत प्योर होगा, ठीक है। और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये ऐसे इंसान है जो कि अपने फैमिली को पूरी फैसिलिटी दे के रखे हैं, लेकिन ये पर्सन उस फैसिलिटी का उतना यूज़ नहीं करते। बस इनको ये है कि हाँ मैं अपने फैमिली को खुश रख सकूँ, ऐसी वाली इस पर्सन की एनर्जी है। इस पर्सन के पास बहुत सारे व्हीकल्स वगैरह हो सकते हैं, गाड़ी, बाइक्स, ठीक है, जो भी इनका फेवरेट होगा वो इनके पास होंगे। और काफ़ी लग्जरियस टाइप मुझे कार दिखाई दे रहा है और लग्जरियस टाइप बाइक भी इस पर्सन के पास हो सकता है। ये पर्सन ऐसे है कि इनका नेचर बहुत ज़्यादा फॉरगिवनेस वाला है, फॉरगिविंग नेचर है, लोगों को माफ़ करने वाला नेचर है। ये पर्सन जब मैंने आपको बताया ना कि हैंडल नहीं कर पाते तो वहाँ पे लोगों को माफ़ करके वहाँ से निकल जाने वाले पर्सन है, ठीक है। बहुत बैड सिचुएशन को ये हैंडल नहीं करना चाहते, इससे निकल जाना चाहते, एस्केप करना चाहते हैं, तो वो चीज़ मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इस पर्सन ने अपनी लाइफ की बहुत ज़्यादा रीबर्थ की है, बार बार रीबर्थ की है। ये पर्सन अपने लाइफ को बहुत ज़्यादा इंजॉय करते हैं और इन फ्यूचर भी करना चाहते हैं। मतलब ये चाहते हैं कि जो मेरी futurespouse हो उसको मैं अपने लाइफ का सब कुछ, दुनिया का सब कुछ मैं दे दूँ, ठीक है। और उसके बाद मैं एक बात और बताना चाहती हूँ कि ये जो पर्सन है ये रियल एस्टेट के भी हो सकते हैं, ठीक है, जिसमें भी इनको बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स देखने पड़े। मुझे ऐसा लग रहा है कि इनके रिलेटिव के साथ इनका या फैमिली के साथ इनका कोई बहुत बड़ा बिजनेस हो सकता है, ठीक है। और हाँ, रिलेटिव के थ्रू भी आपको मैरिज प्रपोजल आ सकता है, arranged marriage आपके होने के चांसेस इस पर्सन से दिखाई दे रहे हैं। एक बात मैं आपको और बताना चाहती हूँ कि आप दोनों के बीच में बहुत खुशियाँ होंगी, क्योंकि इनके लाइफ का पर्पस ये है कि मुझे खुश रहना है, ठीक है। मेरी जो futurespouse होगी, मेरा जो futurespouse होगा मुझे खुश रखे, तो मैं क्यों नहीं उसको खुश रखूंगा, ऑफकोर्स मैं भी उसको खुश रखूंगा, ठीक है। ये वाली एनर्जी इस पर्सन की दिखाई दे रही है। उसके बाद यहाँ पे जेमिनाई की एनर्जी है। आपके पर्सन की एनर्जी बहुत वर्सेटाइल है, मतलब ये ऐसे इंसान नहीं है जो कि एक ही चीज़ में रह जाएंगे, एक ही काम करते रह जाएं। इनके पास हो सकता है lots of source of income हो सकता है, बहुत ज़्यादा वर्सटाइल, मतलब जिस चीज़ में जिस जैसा सिचुएशन आया उस सिचुएशन में ढलने वाली ये पर्सन है। थोड़ी सी इनकन्सिस्टेंसी दिखाई दे रही है कुछ चीज़ों को लेकर, ठीक है। जब तक ये पर्सन अपने मन से, अपने विल पावर से स्ट्रांगली ना सोच ले कि मुझे करना है, तब तक हो सकता है कि उसमें इनकन्सिस्टेंट रहते हैं। दूसरा यहाँ पे मैं बताना चाहती हूँ कि हो सकता है फर्स्ट टाइम जब आप मिलो तो ये थोड़ा नर्वस ज़रूर करेंगे, और नर्वस होना इनका है नेचर, ठीक है। मतलब ये पर्सन होते होंगे फर्स्ट टाइम किसी से मिलते होंगे, फर्स्ट टाइम कोई प्रोजेक्ट पे काम करना हो गया या मीटिंग हो गया तो उसमें थोड़ा नर्वस होते होंगे। इनका एनर्जी थोड़ा सा मतलब कह सकते हैं कि थोड़े फ्लर्टी हो सकते हैं, लेकिन ये पर्सन बहुत पढ़े लिखे होंगे और उसके साथ साथ इनका मतलब कॉन्वर्सेशन करने का तरीका, बात करने का तरीका अच्छा होगा और बहुत कम्युनिकेटिव होंगे। मतलब आपको शायद बोलने का मौका ही ना दे फर्स्ट इंप्रेशन में, फर्स्ट मीटिंग में आप बहुत सारा इस पर्सन से बातें सुनोगे, इस पर्सन के बारे में जानोगे, अपने आप को एक खुली किताब की तरह आपके सामने रख देंगे। ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। तो ये पर्सन काफ़ी कम्युनिकेटिव होंगे, लेकिन ऐसा नहीं कि कुछ भी बोलते चले गए, बकबक करते चले गए, ऐसा नहीं। जो बोलेंगे एकदम सॉलिड बातें, अच्छी बातें करेंगे। टॉरस, आपके जो पर्सन है वो अपने प्यार को दिखाने के लिए, लव को, अफेक्शन को और सेक्सुअल पैशन को दिखाने के लिए कुछ भी करने वाले हैं। और इस पर्सन का ये होगा कि ज़्यादातर ये पर्सन आपको नेचुरल प्लेस पे ले जाया करेंगे शादी के बाद या शादी से पहले, ठीक है। नेचुरल प्लेस पे जाया करोगे, अच्छी अच्छी विजुअलाइजेशन कराया करेंगे। वो बोलेंगे आपको कि देखो हम यहाँ ये बनाएंगे, वो बनाएंगे, हम और भी जगह घूमेंगे। तो मतलब ये पर्सन पहले ही आपके साथ बहुत सारे प्लानिंग करेंगे कि हमें यहाँ जाना है, वहाँ शिफ्ट होना है, तुम तुम अपने फेवरेट प्लेस बताओ, मैं तुम्हें वहाँ पर लेकर जाऊँगा या लेकर जाऊँगी। ऐसा इस पर्सन का होगा। एक चीज़ है कि ये पर्सन जिससे प्यार करते हैं उससे बेइंतहा प्यार करते हैं, टूट कर प्यार करते हैं, वो वाली एनर्जी यहाँ पे दिखाई दे रही है। लेकिन ये पर्सन थोड़े ज़िद्दी भी हो सकते हैं। अब देखिए ये इंसान अगर आपसे प्यार कर रहे हैं तो इनका भी एक्सपेक्टेशन होगा कि आप भी इनसे बहुत प्यार करो, बेइंतहा प्यार करो। तो इनका ज़िद इसमें हो सकता है कि अगर मैं हंड्रेड परसेंट दे रही हूँ, हंड्रेड परसेंट दे रहा हूँ, तो तुम भी मुझे वो हंड्रेड परसेंट दिखाओ, दो, ठीक है। तो वो वाली चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रही है कि कुछ मामलों में ये पर्सन थोड़े ज़िद्दी हो सकते हैं। और हाँ, इनका ऑर्गेनिक फार्मिंग हो सकता है, एग्रीकल्चर फील्ड के हो सकते हैं, ऐसी एनर्जी दिखाई दे रही है। हो सकता है एग्रीकल्चर फील्ड में ये पर्सन साइंटिस्ट हो सकते हैं, ठीक है। तो बहुत अच्छी एनर्जी है और इनका जॉब बहुत स्टेबल होगा। पहले जो जॉब था उसमें बहुत अप्स एंड डाउन्स थे, ठीक है, क्योस था बहुत, लेकिन अब जो जॉब करते हैं ये पर्सन अपने मर्जी से करते हैं और इस जॉब में ये पर्सन बहुत खुश है। ये पर्सन एक प्रोफेसर भी हो सकते हैं, ठीक है। वैसे मैं आपको बताऊंगी प्रोफेशन। तो देखिए यहाँ पे ये चीज़ है कि आपके पर्सन आपको एक बहुत पीसफुल मैरिड लाइफ देने वाले हैं। ये पर्सन के अंदर बहुत एनर्जी है, बहुत वर्सेटाइल, मतलब ये पर्सन आर्ट लवर भी दिखाई दे रहे हैं। मतलब इनका इनके हाथों में बहुत सारा कला हो सकता है, पेंटिंग बहुत अच्छा करते हो, सिलाई कढ़ाई बहुत अच्छा करते हो, स्केचिंग बहुत अच्छा करते हो, ठीक है, ये सब है। आर्ट लवर है, हो सकता है सिंगिंग बहुत अच्छा कर लेते हो, डांसिंग बहुत अच्छा कर लेते हो, ठीक है। और ये जो पर्सन है, ये पर्सन आपके साथ हमेशा हर पल रहना चाहेंगे, ये आपसे कभी बोर नहीं होंगे। सबसे अच्छी बात तो यहाँ पे ये दिखाई दे रही है। आपके जो पर्सन है उनका ज़ोडिएक साइन एक्वेरियस भी हो सकता है। आपके जो पर्सन है, देखिए ऐसा हो सकता है शुरुआत में आप दोनों के बीच में थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट होगा, ठीक है। और दूसरी बात यहाँ पे ये है कि ये जो पर्सन है कभी आपका साथ नहीं छोड़ेंगे और आपके फ्रीडम को कभी नहीं छीनेंगे। मतलब जैसे आप अपनी ज़िंदगी को जीना चाहेंगे ना, ये पूरा का पूरा मतलब आपको सपोर्ट करेंगे, ऐसा मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो पर्सन है फिलोसफर भी हो सकते हैं और इस पर्सन की एनर्जी मतलब बहुत आइडियलिस्टिक पर्सन होंगे, ठीक है, स्वाभिमानी जिसे कह सकते हैं उस टाइप के ये पर्सन होंगे। और हो सकता है थोड़ा बहुत प्राइड हो, मतलब अपने रूल्स एंड रेगुलेशन के अगेंस्ट जाने वाले ये पर्सन नहीं है, चाहे इनके सामने करोड़ों रुपए भी क्यों ना रख दें, ठीक है। अगर इनको ऐसा लगेगा कि उस पैसे को मैं अच्छे ईमानदारी से कमा सकता हूँ तो क्यों नहीं। तो बहुत स्वाभिमानी इंसान होंगे ये और बहुत इंथुजियास्टिक इंसान होंगे, बोरिंग नहीं होंगे कि मैं चलो इस काम को कर लेता हूँ कर लेता हूँ घिस घिस के नहीं, अगर करना है तो अच्छे से, नहीं करना है तो बिल्कुल नहीं करते होंगे, ठीक है। ऑनेस्ट बहुत होंगे, चाहे आपको लेकर हो, चाहे अपने फैमिली को लेकर हो, रिलेटिव को लेकर हो, चाहे स्ट्रेंजर को लेकर ही क्यों ना हो, ठीक है, वो ऑनेस्ट होंगे, झूठ नहीं बोलेंगे और बहुत पढ़े लिखे, बहुत सीखे हुए, बहुत एक्सपीरियंस्ड पर्सन है और इम्पल्सिव होंगे थोड़े, ठीक है। कभी कभी देखिए सभी लोग अपने लाइफ में कुछ इम्पल्सिव एक्शन लेते हैं, इनके अंदर भी है वो इम्पल्सिव एनर्जी, लेकिन बहुत सिचुएशन एक्सेस होता होगा तब। वैसे ये चाहे इनका एज कुछ भी हो, बहुत ज़्यादा खेल कूद करते होंगे। जैसे आपका फोर्टी एज है तो उनका फोर्टी फोर है, जैसे आपका थर्टी है तो उनका थर्टी थ्री है, ट्वेंटी फाइव है तो ट्वेंटी एट है, ऐसे एज हो सकता है, ठीक है, आप दोनों का डिफरेंस। उसके बाद यहाँ पे है कि आपके जो पर्सन है वो बहुत रोमांटिक इंसान भी हो सकते हैं, ठीक है। वेल, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपके पर्सन रोमांटिक होंगे, प्यार करेंगे, सेंसुअल कनेक्शन होगा, ठीक है, लेकिन उसके साथ साथ जो सबसे इंपॉर्टेंट दिखाई दे रहा है कि वो सब तो एक टाइम बाद क्या होता है, ओवर होता है, लेकिन उसके बाद क्या होता है, एक दूसरे का केयर करना, एक दूसरे के वॉर सिचुएशन में साथ रहना। तो क्या आपके पर्सन आपके साथ होंगे आपके वॉर सिचुएशन में, ये आपके मन में क्वेश्चन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट ये दिखाई दे रहा है कि यस, आपके जो पर्सन है वो तो आपको लेकर बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होंगे और इनका नेचर है बहुत ज़्यादा नर्चर करने का, पैम्पर करने का, जेंटल पर्सन होंगे, रिसेप्टिव एनर्जी होगी, ठीक है। ये पर्सन आपको हमेशा मनाया करेंगे, पैम्पर किया करेंगे, आपके लिए सॉन्ग्स लिखा करेंगे या सॉन्ग्स आपके सामने गाया करेंगे आपको मनाने के लिए, ठीक है। तो केयरिंग कनेक्शन आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा है। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि आप दोनों का भाग्य उदय होगा या नहीं, आपका होगा या नहीं, स्पेशली यहाँ पे ये चीज़ देखते हैं। देखिए आपका होगा तो उनका भी ज़रूर होगा, ठीक है। So please God give me accurate message, भाग्य उदय होगा या नहीं। First, Please God give me accurate message for my dear viewers. भाग्योदय होगा या नहीं मेरे व्यूअर्स का? सेकेंड दो लास्ट यहाँ पे कार्ड और लेंगे। फर्स्ट ओके आ चुका है। तो ये फोर कार्ड्स जो है यहाँ पे आपको बताएंगे कि आपके futurespouse मतलब हस्बैंड वाइफ से मिलने के बाद, शादी के बाद आपके लाइफ में कैसा चेंजेस होगा अगर भाग्योदय होगा तो। ओह that's great, door to personal healing and happiness. Wow, ये तो बहुत ज़बरदस्त कार्ड आ चुका है। यूनिवर्स ये कहना चाहते हैं कि यस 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 डेफिनेटली आपके लाइफ में पर्सनल हीलिंग होगी जब ये पर्सन आपके लाइफ में आएंगे, ठीक है। आपकी पर्सनल हीलिंग भी होगी और आपके लाइफ में बेइंतहा प्यार होगा और बहुत सारा हैप्पीनेस होगा। मतलब एक होता है ना कि डर डर के जीना मैरिड लाइफ को, नहीं, आप अपने लाइफ को खुल के जीते हुए दिखाई दे रहे हैं। देख सकते हो कितना ब्यूटीफुल आपका मैरिड लाइफ होगा, कितना कलरफुल होगा, रेनबो की तरह ब्यूटीफुल होगा। तो यस डेफिनेटली इस पर्सन का एज थर्टी फोर भी हो सकता है, आपसे तीन चार साल का अंतर हो सकता है, आपका थर्टी ट्वेंटी एट ऐसा हो सकता है। तो यहाँ पे ये चीज़ है कि आपके जो पर्सन है ये आपके लाइफ में भाग्य उदय लेकर आ रहे हैं, बहुत सारे ट्रांसफॉर्मेशन लेकर आ रहे हैं। आपके कुछ फैमिली के इशू है तो फैमिली के इशू को भी सॉल्व करते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये बहुत अच्छी बात है। ये सिर्फ आपसे मतलब नहीं रखेंगे बल्कि आपके फैमिली से भी मतलब रखेंगे, फैमिली को भी इंपॉर्टेंस देंगे, सपोर्ट करेंगे। ओ my God, that's great. मुझे पता नहीं यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि इन लॉज जो है ना वो लोग भी बहुत अच्छे होने वाले हैं, तभी तो आप अपने करियर को भी एकदम खुल के जी रहे हो। देख सकते हो डोर टू वैल्यू का कार्ड है, मतलब भाग्य उदय तो हो रहा है और बहुत बड़े पैमाने पे हो रहा है, छप्पर फाड़ के आपका भाग्य उदय हो रहा है शादी करने के बाद। तो अगर आपके मन में चल रहा है शादी करूं या ना करूं तो कर सकते हो आप, ये आप पे डिपेंड करता है। तो यूनिवर्स की तरफ से ये है कि यस आप शादी कर सकते हैं, क्योंकि शादी के बाद आपका डेफिनेटली पर्सनल हीलिंग भी हो रहा है, डोर टू वैल्यू मतलब कि आपका प्रोफेशनल लाइफ भी अच्छा हो रहा है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम भी सॉल्व हो रहे हैं, ठीक है। देखिए the garden and the gate, मुझे ऐसा लग रहा है कि देखिए कितना अच्छा हैप्पी फैमिली लाइफ होगा। जैसे आप अपने घर को चाहते हैं डेकोरेट करना, एक सुंदर सा घर चाहते हो, ठीक है, वैसा घर भी आपको मिलेगा। उसके बाद देखिए थोड़ा एनजाइटी की भी एनर्जी है, तो ऐसा हो सकता है शुरुआत के, अ, एटीन डेज तक थोड़ा सा आपको डर या घबराहट जैसा फील हो सकता है, ठीक है, थोड़ा अकेलापन जैसा फील हो सकता है, ठीक है, इनसे दूर रहोगे तो आपको अकेलापन सा फील हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक तरीके से ये भी इंफॉर्मेशन है कि आपके लाइफ के जो भी एनजाइटी चल रहा है, जो भी टेंशन ट्रॉमा चल रहा है, वो सारी चीज़ें जो है आपके ओवर ज़रूर होंगी, लेकिन आपका जो सोच है वो कभी-कभी खुद ही एनजाइटी भी क्रिएट करेगा। इसलिए कहा जा रहा है कि आपको पॉजिटिव रहना है चाहे कुछ भी हो जाए। अब मैं आपको बताऊंगी कि इस पर्सन का क्या है लव लैंग्वेज, ठीक है, पॉजिटिव रहिए। Please God give me accurate message, love language बताइए। सबसे पहला है हम्म मुझे ऐसा लग रहा है कि इनके मतलब बहुत ज़्यादा डिज़ायर हो गए, लाइक सेंसुअल इंटीमेसी को लेकर बहुत ज़्यादा डिज़ायर हो सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं desire for daily sensual intimacy even multiple times a day, ठीक है। और देखते हैं क्या है इस पर्सन का डिज़ायर। लव लैंग्वेज देखते हैं। यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि ये जो पर्सन है ये आपको डेली कहीं भी जा रहे हैं, अपने काम पे जा रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, ये पर्सन आपको हमेशा हग करके जाया करेंगे, ठीक है। ये पर्सन आपको एक दोस्त जैसा ट्रीट किया करेंगे, हाई फाइव दिया करेंगे और ये पर्सन आपको बहुत ज़्यादा कडल किया करेंगे, बहुत ज़्यादा गले लगाना, पाँच दस मिनट तक ये आपको गले लगा कर रखें, ऐसी एनर्जी दिखाई दे रही है। तो इनका लव लैंग्वेज जो है वो हग करना, गले लगाना हो सकता है। और ये पर्सन जो है आपके साथ मतलब चाहेंगे फिजिकली, मेंटली, इमोशनली और इंटेलेक्चुअली कनेक्टेड रहे, ठीक है। ये इनका इच्छा हो सकता है कि मैं जिससे भी शादी करूं मैं उससे क्यों ना कनेक्टेड रहूं हमेशा, फिजिकली, मेंटली, इमोशनली और इंटेलेक्चुअली। तो ये सबसे पहले आपके साथ इस लव लैंग्वेज को शो करेंगे, आपको दिखाएंगे कि मैं तुमसे कनेक्ट होना चाहता हूँ। उसके बाद यहाँ पे है ये पर्सन ना आपको छोटे-छोटे बिहेवियर के लिए, अच्छे बिहेवियर के लिए, छोटे-छोटे गुड डीड्स के लिए बहुत ज़्यादा, मतलब आपके गुड बिहेवियर के लिए ये पर्सन आपको बहुत सारा रिवॉर्ड दिया करेंगे, ठीक है। जैसे कि कभी आपने इनको कुछ बनाकर स्पेशल सा खिला दिया तो ये बहुत खुश हो जाएंगे, इनको ऐसा लगेगा नहीं नहीं मुझे कुछ, मुझे भी कुछ करना चाहिए इसके लिए, ठीक है। तो ये जो पर्सन है कभी भी कहीं बाहर जा रहे हैं तो अचानक से ये आपके लिए सरप्राइज प्रेजेंट जो है रख दिए हैं और आपको वो प्रेजेंट जो है अचानक से मिलेगा, बहुत अच्छा लगेगा। और प्रेजेंट तो रखेंगे, साथ साथ एक काइंड हार्टेड नोट्स भी रखेंगे, मतलब वो अपने दिल की बात भी कहेंगे, क्योंकि गिफ्ट में तो दिल की बात नहीं होगी, गिफ्ट तो गिफ्ट होगा आपका, जो भी हो, नेकलेस हो, रिंग हो, ब्रेसलेट हो, लेकिन उसके साथ साथ वो अपने दिल की बात भी एक छोटे से नोट में लिख के जाएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लव लैंग्वेज है इस पर्सन का। ये पर्सन को ना घूमना फिरना बहुत पसंद होगा, तो ये पर्सन जो है आपके साथ पिकनिक प्लान करके पार्क वगैरह जाना पसंद करेंगे और ये पर्सन आपके साथ मूवीज़ वगैरह देखना साथ में बहुत ज़्यादा इनको अच्छा लगेगा, ठीक है। तो मूवीज़ देखना हो गया या पिकनिक जाना हो गया, और पिकनिक बहुत भीड़ वाले इलाके में नहीं, बल्कि ये पर्सन बहुत शांति से कोई नेचुरल प्लेस पे आपको ले जाया करेंगे, क्योंकि टॉरस की एनर्जी है, तो यस इनको शांति बहुत पसंद होगा, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगी कि इन लॉज के साथ कनेक्शन आपका कैसा रहने वाला है, ठीक है। इन लॉज की वजह से कोई भाग्योदय होगा या नहीं, तो वो भी मैं आपको बताती हूँ। First, second, third, fourth, four card यहाँ पे ले चुकी हूँ मैं। और यहाँ पे पहला कार्ड जो है वो है आपका ट्रस्ट द यूनिवर्स। देखिए यहाँ पे कहीं ना कहीं ऐसा है आपके मन में, हो सकता है आप सेकंड थर्ड मैरिज वाले हैं तो आपके मन में ना बहुत ज़्यादा उथल पुथल रहता है। आपका हो सकता है फर्स्ट सेकंड थर्ड मैरिज इसलिए ख़त्म हुआ क्योंकि इन लॉज अच्छे नहीं थे, लेकिन इस बार यूनिवर्स पे ट्रस्ट रखिए और पॉजिटिव रहिए, क्योंकि आपको इन लॉज बहुत अच्छे मिलेंगे और इसके लिए आपको थोड़ा क्लेम भी करना है, ठीक है। और देखिए फॉरगिवनेस एंड अंडरस्टैंडिंग की एनर्जी है, मतलब इन लॉज जो होंगे ना आपके वो बहुत ज़्यादा समझदार होंगे।
इन लॉस के साथ जो कनेक्शन होगा वो बहुत फॉरगिवनेस भरा होगा और इन लॉस के साथ जो भी कनेक्शन होगा उसमें बहुत अंडरस्टैंडिंग होगी, ठीक है। मतलब आपके बातों को वो लोग समझेंगे और आप उनकी बातों को समझेंगे। इनर चाइल्ड हीलिंग, ये तो बहुत अच्छी एनर्जी है। यहाँ पे तो आपके इन लॉज जो है आपको अपने घर के बच्चे जैसे ट्रीट कर रहे हैं, अपने घर के बच्चे के साथ साथ एकदम छोटे बच्चों की तरह ट्रीट कर रहे हैं और आपकी इन लॉज की वजह से बहुत ज़्यादा इनर चाइल्ड हीलिंग हो रही है। उसके साथ साथ यहाँ पे क्लियर कैंसिल एंड रिलीज की एनर्जी है, ठीक है। कुछ चीज़ें हो सकती है कि उनके घर के रूल्स एंड रेगुलेशन के अगेंस्ट जाए, वो शायद उनको पसंद ना आए तो वो डायरेक्टली आपको बताएंगे, लेकिन कैसे बताएंगे तो काफ़ी अच्छे तरीके से बताएंगे, मतलब फ्रेंडली वे में बताएंगे, ऐसा मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। क्योंकि ये लोग आपको बहुत ज़्यादा हील भी करेंगे, बहुत पैम्पर भी करेंगे। अब देखते हैं कि आपके इन लॉज कब तक आपके लाइफ में आएंगे। पॉजिटिव रहिए, पहले लाइक एंड सब्सक्राइब करके लाइन हो जाइए। personal reading पे आपका ग्रेटेस्ट डिस्काउंट आज से ऑन हुआ है और कुछ दिनों के लिए है, ठीक है। तो जल्दी जल्दी बुकिंग कीजिए, जो भी नहीं ले पाते थे सभी लोग personal reading अब ले पाएंगे, ठीक है। स्प्रिंग, उसके बाद यहाँ पे है आपका, देखिए कुछ लोगों के लिए डिले भी दिखाई दे रहा है, ठीक है, क्योंकि ये हैंगिंग सिचुएशन है, लेकिन कोई बात नहीं, मैं आपको बता देती हूँ कब तक आएंगे ये पर्सन। देखिए अगस्त और सितंबर के टाइम में, मतलब विंटर टाइम में ये पर्सन आपके लाइफ में आ सकते हैं, बहुत ज़्यादा चांसेस है। और हो सकता है रेनी सीजन में भी ये पर्सन आपके लाइफ में आए। उसके बाद यहाँ पे देख लेते हैं एक और कार्ड, अप्रैल, मतलब ये महीना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हो सकता है कि इस महीने ही ये पर्सन आपके लाइफ में इंटर कर जाएं। इसको क्लेम कीजिए, सभी लोग अप्रैल लिखिए कि हाँ अप्रैल में मैं अपने futurespouse से मिल रही हूँ। अब देखते हैं ये जो पर्सन है इनका नेम इनिशियल क्या है, ठीक है। Please God give me accurate message. S, जो भी मैंने लव लैंग्वेज बताया है वो आप अपने करंट पर्सन से भी मैच कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे arranged marriage होने के ज़्यादा चांसेस दिखाई दे रहे हैं। A, please God give me accurate message. L, F, क्या है मेरे व्यूअर्स का जो उनके futurespouse होंगे उनका name initial, please God give me accurate message. प्यार करने वाले बहुत होंगे, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा लविंग एंड केयरिंग होगी, इतना आप जान लीजिए। जे हो सकता है, जी हो सकता है, उसके बाद और क्या है, ओ हो सकता है, दो लास्ट देखते हैं वाई एंड बी, ठीक है। तो ये सारे हो गए नेम इनिशियल। अब मैं आपको बताती हूँ कि कौन से स्टेट के हैं आपके पर्सन, ठीक है, ये भी जान लेते हैं। Please God give me accurate message, कौन से स्टेट के हैं इनके पर्सन। सबसे पहले ये पर्सन मणिपुर के हो सकते हैं, ठीक है, लक्षद्वीप के हो सकते हैं, Delhi, Assam, Goa. Please God give me accurate message, कहाँ से होंगे मेरे व्यूअर्स के पर्सन, futurespouse कौन से स्टेट के होंगे, प्लीज गॉड। उत्तर प्रदेश, गुजरात, छत्तीसगढ़, राजस्थान, और देखते हैं please God give me accurate message कौन से स्टेट के होंगे। देखिए महाराष्ट्र के भी हो सकते हैं ये पर्सन, आंध्र प्रदेश के हो सकते हैं, अरुणाचल प्रदेश के हो सकते हैं। दो लास्ट है यहाँ पे आपका Uttarakhand and last one is Orissa. ठीक है, जहाँ से भी हो आप ज़रा कमेंट में बताइए, मैं भी जानना चाहती हूँ कि कौन-कौन है जो कि वीडियोस देख रहे हैं और कहाँ-कहाँ से देख रहे हैं। ठीक है, अब मैं आपको बताऊंगी कि आपके पर्सन कौन से कंट्री के हो सकते हैं। कंट्री भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कंट्री ऐसा हो सकता है कि आप इस कंट्री में शिफ्ट हो जाएं, क्योंकि ये फॉरेन तो जाएंगे ही जाएंगे। ठीक है, तो फॉरेन सेटलमेंट कहाँ होगा देख लेते हैं। सबसे पहले है यहाँ पे आपका क्रोएशिया, और देखते हैं। प्लीज़ आप लोग एकदम बिल्कुल पॉजिटिव रहिए। ठीक है, लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। नौरू, नौरू के बाद है आपका यहाँ पे इंडोनेशिया, इंडोनेशिया के हो सकते हैं आपके पर्सन। अल्बेनिया के भी हो सकते हैं आपके person. Please God give me accurate message. Guyana में भी ये पर्सन चढ़ के हो सकते हैं और आयरलैंड के भी हो सकते हैं ये person. Okay, please God give me accurate message. Then इनका है नीदरलैंड, यूएई के भी हो सकते हैं, आप खुद भी हो सकते हो, इस जगह पे रह रहे हो। उसके बाद यहाँ पे है आपका फिनलैंड के हो सकते हैं आपके पर्सन। यहाँ से एक लास्ट और देखते हैं, वो है आपका, आपका है फेडरेटेड स्टेट्स ऑफ माइक्रोनेशिया। ये सारे कंट्रीज़ हुए और मैं कंट्रीज़ आपको बताऊंगी क्योंकि कंट्रीज़ बहुत है, मैंने डिवाइड करके आपके लिए लिया है। तो यहाँ से भी देख लेते हैं कि ये पर्सन कहाँ के हो सकते हैं। पॉजिटिव रहिए प्लीज़, जल्दी से लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। आप मुझसे कनेक्ट हो जाइए ताकि मैं भी आपसे कनेक्ट हो जाऊँ। एंड then यहाँ पे मॉरिशियस है, आप भी हो सकते हो यहाँ से, ठीक है, वर्क करते हो यहाँ पे आप। जॉर्जिया, देन ये पर्सन यूएसए के हो सकते हैं, आप खुद भी हो सकते हैं। देन यहाँ पे इटली की एनर्जी है and last one is United Kingdom और चाइना। ठीक है, तो ये सारे कंट्रीज है जहाँ से आपके futurespouse होंगे ही होंगे। ठीक है, अब मैं बहुत सारे हैंडमेड चीट्स के थ्रू इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दूंगी कि आपके लिए यूनिवर्स क्या इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे देखेंगे आपके लिए रेमेडी, क्या रेमेडी यूनिवर्स देना चाह रहे हैं, ठीक है, जिससे आपका भाग्य उदय हो। जल्दी से जल्दी अपने futurespouse से आप मिलो। देखिए यहाँ पे ये कहा जा रहा है try to donate new clothes for at least four week in a row. देखिए जैसे होता है ना कि फोर वीक आने वाला है, एक महीना आने वाला है, तो उसमें आपको चार बार डोनेट करना है। कोई भी दिन आप चूज़ कर लीजिए, जैसे मंडे को चूज़ कर लीजिए। और ज़रूरी नहीं है कि कोई बहुत बड़ा बड़ा क्लॉथ्स जो है आपको पैसे खर्च करके देने हैं, आप रुमाल भी दे सकते हैं, आप टी शर्ट भी दे सकते हैं, आप साड़ी भी दे सकते हैं। कुछ ना कुछ आपको न्यू क्लोथ्स डोनेट करना है नीडी पर्सन को, और रो में करना है, ठीक है, मतलब रोज नहीं करना पर वीक में एक दिन करना है। और जिस दिन आप कर रहे हैं उसी दिन आप नेक्स्ट वीक में भी करें।
उसके बाद यहाँ पे है यूज़ हल्दी इन योर डाइट और बाथ। ये कहा जाता है कि अगर आप हल्दी यूज़ नहीं करते हैं, शादी जल्दी से करनी, तो हल्दी को थोड़ा यूज़ कीजिए अपने बाथ में। जैसे कि जो बाथिंग ले रहे हो वाटर है उसमें थोड़ा सा हल्दी मिला दीजिए, ठीक है। और अपने खाने में भी आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे हल्दी दूध आप पी सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपके लिए है जो भी मैरिजेबल बॉय है, प्लीज़ आप अभी सभी लोग जो है सोइए, लेकिन अपना फेस नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में करके, जो गर्ल्स हैं वो नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में करके। उसके बाद क्या है और आपके लिए remedy, donate white and yellow clothes. देखिए डोनेशन के लिए तो कह दिया गया, लेकिन किस तरह के कलर के कर सकते हो डोनेट, तो वाइट और येलो को कलर के क्लॉथ्स को आप डोनेट कीजिए, ठीक है। मंडे जो है वो आपका बहुत अच्छा दिन है, लॉर्ड शिवा को वर्शिप करेंगे तो आपका जो मैरिज का योग्य है वो बनेगा। उसके बाद यहाँ पे आपके लिए है, आपको ना पालक के पत्ते आप जानते होंगे, ग्रास भी आप जानते होंगे, तो वो काव को खिलाइए। इससे क्या होता है ना, काव को खिलाने से, फीड कराने से ऐसा होता है कि मैरिज का जो भी प्रॉब्लम्स आ रहा है वो सॉल्व होने लगता है, ठीक है। एक और देखते हैं, वो है आपका ओके सोलह सोमवार, सिक्सटीन जो है आपका सोमवार फास्टिंग कर सकते हो। इस बीच आपको जो है मतलब जब भी आप मंडे को सोलह सोमवार कर रहे हैं, ठीक है, तो उस टाइम आपको किन को याद करना है, लॉर्ड शिवा को, उनको प्लीज़ करना है, ठीक है। उनके सामने जो है हाथ जोड़ के प्रार्थना करना है, पूजा करनी है कि वो आपके सारे विशेष को फुलफिल करे, ठीक है। मैरिज के तो करे ही करें और साथ साथ वो और भी सारे विशेष को फुलफिल कर देंगे, ठीक है। तो ये चीज़ है, ऑफकोर्स आपकी शादी होगी, मैरिड लाइफ अच्छा होगा, करियर भी अच्छा होगा, है ना। अब उसके बाद देखते हैं कि आपके जो पर्सन है क्या है उस पर्सन का प्रोफेशन। पॉजिटिव रहिए। देखिए आपके जो पर्सन है बॉडी बिल्डर हो सकते हैं, ट्रेनर हो सकते हैं, फोटोग्राफर हो सकते हैं, आर्किटेक्ट हो सकते हैं, ठीक है, लाइब्रेरियन या सिंगर भी हो सकते हैं। उसके बाद ये जो पर्सन है एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर भी हो सकते हैं, ठीक है। और देखते हैं आपके जो पर्सन है वो क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हो सकते हैं, सर्जन या साइकेट्रिस्ट हो सकते हैं। उसके बाद है यहाँ पे आपका ब्यूटिशियन, ब्यूटी पार्लर वगैरह हो सकता है, ठीक है। अटेंडेंट, स्पोर्ट्स मैन या sports women, priest, paramedic, industrialist या फिर थेरेपिस्ट हो सकते हैं। तो ये सारे इनके प्रोफेशन आ रहे हैं। अब मैं आपको और बता देती हूँ, जैसे ये पर्सन एक मैजिशियन हो सकते हैं, आपके जो पर्सन है स्टेट पीसीएस ऑफिसर भी हो सकते हैं, बहुत अच्छी बात है ना। तो यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है अच्छा प्रोफेशन है, अच्छा कर्म कर रहा है। अब देखते हैं ये जो पर्सन है आपको क्या सॉन्ग डेडिकेट करना चाहते हैं। बिल्कुल पॉजिटिव रहना आप सभी लोगों को। सॉन्ग में सबसे पहले ही आपको डेडिकेट करना चाहते हैं दिल दिया गल्ला, आपके futurespouse का फेवरेट सॉन्ग हो सकता है राबता। एंड यहाँ पे है समझावा। और देखते हैं ये आपको सॉन्ग डेडिकेट कर रहे हैं हवाएं, ठीक है, अगर तुम साथ हो। एंड यहाँ पे कुछ लास्ट देखते हैं, जैसे कि hold me closer, Britney Spears का सॉन्ग है। Last one is summer time sadness, Lana Del Rey. तो ये सारे सॉन्ग्स आपके पर्सन आपको डेडिकेट कर रहे हैं और हो सकता है कि वो फॉरेन में रहते रहते उनको आदत हो गई हो सब तरह के सॉन्ग सुनने की, ठीक है, कल्चर अपनाने की, ऐसा मैं यहाँ पे नोटिस कर रही हूँ। अब देखते हैं फर्स्ट टाइम इस पर्सन से आप कहाँ मिलोगे। सबसे पहले इस पर्सन से आप बुक शॉप पे मिल सकते हैं, ठीक है, इस पर्सन से आप बस स्टॉप पे मिल सकते हैं, इस पर्सन से आप मिल सकते हैं ट्रेन स्टेशन पे, मे बी इस पर्सन से आप पब में भी मिल सकते हैं, fire station, restaurant, bakery, gym में भी आप इस पर्सन से मिल सकते हैं। उसके बाद चांसेस है कि आप इस पर्सन से पार्क में मिलेंगे, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगी कि आपके जो पर्सन हैं वो लुक्स वाइज कैसे होंगे, ठीक है। लुक्स भी देख लेते हैं, नेचर लुक्स दोनों ही देख लेते हैं। वैसे मैंने नेचर तो आपको बता दिया, लुक्स देख लेते हैं क्या क्या है। सबसे पहले है टॉल, बहुत लंबे हो सकते हैं आपके पर्सन, ठीक है। आपके पर्सन का स्ट्रेट हेयर हो सकता है, ओवल फेस हो सकता है, नैरो नोज और हार्ट शेप फेस भी हो सकता है। देन ये पर्सन प्लम्प चेहरा होगा, टॉल होंगे और गोरे होंगे। उसके बाद इस पर्सन की जो एनर्जी है, जो लुक है, वो बहुत एलिगेंट होगा। एंड यहाँ पे आपके पर्सन के लिए है मैटेड हेयर हो सकता है, राउंड फेस हो सकता है, pouty lips and pointy chin हो सकता है। Last one is shiny hair, pink lips, long face, high cheekbone. ये सब है आपके पर्सन के लुक्स के लिए। होप आपको क्लैरिटी मिली होगी, समझ में आया होगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा ताकि आपको इस तरह के ब्यूटीफुल रीडिंग हमेशा मिले। और personal reading के लिए कांटेक्ट कर लीजिए मेरे Gmail और इंस्टा आईडी के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे शो कर दिया है। किसी भी टॉपिक पे आप personal reading लेंगे आपको डिस्काउंट मिलने वाला है और आपके अकॉर्डिंग भी आपको डिस्काउंट मिल सकता है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है वो नहीं ले पाते थे रीडिंग, इसलिए मैंने ये आपके लिए एक डिस्काउंट ऑफर निकाला है जो कि आपको आपके अकॉर्डिंग भी डिस्काउंट मिल जाएगा। तो अपनी रीडिंग फटाफट बुक कीजिए। ओके, सो चलते हैं, बाय, टेक केयर। कैसे बुक करोगे तो Gmail and Insta ID show कर दिया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी Gmail एंड इंस्टा आईडी का जनरल लिंक है। ओके, सो चलते हैं, बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा, अपने फैमिली का भी। हेलो पाइल टू, होप कि आप अपने इस beautiful door to romance card को सेलेक्ट करके आए हैं या फिर आपने सेलेक्ट किया है जुलाई टू दिसंबर मंथ को, क्योंकि इस मंथ में आपका बर्थडे आता होगा। सो, यहाँ पे सबसे पहले वैदिक Astrology कार्ड्स के थ्रू आपके पर्सन के लिए कुछ इन्फॉर्मेशन लेंगे। तो इन्फॉर्मेशन बिल्कुल करेक्ट आए उसके लिए पहले आपको अलाइन होना है, सब्सक्राइब करके फैमिली मेम्बर बन जाना है, ठीक है। So please God give me accurate message. और देखिए personal reading पे आज से आपका ग्रेट डिस्काउंट ऑन हुआ है और बात यहाँ पे यह है कि ये ग्रेट डिस्काउंट कुछ हटके है। एक्चुअली बहुत सारे लोग जो है personal reading नहीं ले पाते थे, तो अब सभी लोग personal reading ले पाएंगे, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको ग्रेटेस्ट डिस्काउंट बहुत बड़े पैमाने पे देने वाले हूँ, ठीक है। तो जल्दी जल्दी अपनी personal reading बुक कर लीजिए और किसी भी टॉपिक पे आप अपनी personal reading ले सकते हैं, चाहे मैरिज हो, लव लाइफ हो, करियर हो, कुछ भी हो।
ठीक है, चाहे पास्ट लाइफ रिग्रेशन हो या फिर हेल्थ से रिलेटेड हो या जो कुछ भी हो। So please God give me accurate message for my dear viewers. बताइए मेरे व्यूअर्स के लिए इन्फॉर्मेशन क्या है। देन यहाँ पे पाइसिस की एनर्जी है और एक कार्ड यहाँ पे और है एरिस का, एंड एक लास्ट कार्ड दिस वन। यहाँ पे वैदिक Astrology मैंने कार्ड क्यों लिया, ताकि आपको एकदम एक्यूरेट परफेक्ट मैसेज मिले आपके futurespouse के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको एक्सप्लेन करके बताऊंगी कि ये जो पर्सन है कैसे है, उसके बाद और भी कार्ड्स लेकर बताऊंगी कि आप दोनों का मैरिड लाइफ कैसा होगा, भाग्य उदय होगा या नहीं होगा, सब कुछ। तो सबसे पहले यहाँ पे है लिब्रा की एनर्जी। आपके जो पर्सन है वो कैसे है नेचर वाइज, ठीक है। लिब्रा है इस पर्सन का ज़ोडिएक साइन, स्कॉर्पियो हो सकता है, एरिस हो सकता है, लियो हो सकता है, पाइसिस हो सकता है, ठीक है। ये जो इंसान है ना, ये ऐसे इंसान है जो कि घूमने फिरने वाले बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। मतलब कुछ भी अगर बातें कर रहे हैं, टाइम स्पेंड कर रहे हैं, घर में कुछ लोग आ गए, ठीक है, तो घर में लोग जो आ गए उनको भी ऑफर करेंगे कि चलो कहीं बाहर घूम के आते हैं, बाहर एंजॉय करके आते हैं, ऐसा इस पर्सन का होगा। और इनको ड्राइविंग मतलब गाड़ी वाड़ी चलाना बहुत मज़ा आता होगा, लॉन्ग ड्राइव पे जाना बहुत मज़ा आता होगा इन सारी चीज़ों में। तो ये ऐसे इंसान है जिनको घर पे ज़्यादा मन नहीं लगता, इनको बाहर ज़्यादा मन लगता है, बाहर ज़्यादा इंजॉय करना चाहते हैं ये पर्सन, ठीक है। ये पर्सन बहुत ज़्यादा खुश रहने वाले, ठीक है, जिसे खुशनुमा पर्सन कह सकते हैं, वैसे होंगे, ठीक है। ये इंसान जो है इनके अंदर बहुत अच्छा खासा टैलेंट होगा लोगों को अपने तरफ कर लेने का, ठीक है, लोगों से अपने काम बनवा लेने का। और ये पर्सन का एडिकेट्स भी कह सकते हैं कि बहुत अच्छा है। जैसे कि ये पर्सन कभी भी किसी से रूड बिहेव नहीं करते, किसी को भी इग्नोर नहीं करते। फॉर एग्जाम्पल, इनकी कोई जान पहचान के है तो कोई सामने से आ रहे हैं तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि रूड बिहेव करते हैं, इग्नोर करते हैं, लेकिन ये इनको पता है कि कैसे लोगों से मतलब ग्रीट करना चाहिए, कैसे लोगों को हाय बोलना चाहिए, कुछ स्ट्रेंजर है अच्छे लग रहे हैं स्माइल करना चाहिए। तो इनका मुझे ऐसा लग रहा है कि एनर्जी बहुत एक्सट्रोवर्ट टाइप है ये पर्सन, ठीक है। और ये ना जिस जगह पे रहते होंगे वो सोसाइटी बहुत अच्छा होगा, बहुत बड़ा होगा, बहुत मतलब नामी सोसाइटी हो सकता है, ऐसा मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ। इनकी दोस्ती इनके नेबर वाले से भी बहुत अच्छे खासे से दोस्ती होगी, ठीक है, ये एक चीज़ भी है। दूसरा पॉइंट मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपके ये जो पर्सन है ये बहुत ज़्यादा सोशलाइजिंग में बिजी रहते होंगे या सोशल वर्क करने में बिजी हो सकते हैं, ठीक है, सोशल वर्कर भी हो सकते हैं। उसके साथ साथ मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि इनका फेवरेट काम, फेवरेट हॉबी क्या होगा, तो फेवरेट हॉबी इस पर्सन का दिखाई दे रहा है प्लांट्स लगाना, ठीक है। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये अपने सोसाइटी में बहुत फेमस होंगे या अपने जगह पे बहुत फेमस होंगे प्लांट्स वगैरह लगाने के लिए, ठीक है। तो मदर अर्थ के साथ इनका काफ़ी अच्छा कनेक्शन है। ये ऐसे इंसान हैं जो कि अपने फैमिली के सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को उठाते हैं, चाहे पार्टी ऑर्गेनाइज करना हो या पैसे देना हो या फाइनेंशियली सपोर्ट करना हो, हर एक चीज़, ठीक है। ये हमेशा जो है मतलब पढ़ते रहते हैं, जैसे लोकल लाइब्रेरी हो गया, उसमें जाना हो गया तो हमेशा जाना, ये सब कुछ करते हैं। आपके ये जो पर्सन है इनसे कुछ गलती होगी तो झुककर माफ़ी मांगने वाले इंसान भी हैं और ये ऐसे इंसान हैं जो कि बहुत ज़्यादा हारमोनियस लाइफ को मेंटेन करने वाले पर्सन हैं।
ठीक है। कभी तकलीफ तो आती होगी इनके लाइफ में, तो भी ये हंसते रह जाते हैं, वो वाली एनर्जी है। ये पर्सन एक आर्टिस्ट हो सकते हैं और एक आर्टिस्ट के अंदर बहुत सारी फीलिंग्स होती है और उस एक फीलिंग में से मुझे सबसे इंपॉर्टेंट फीलिंग दिखाई दे रहा है रोमांस का होना। ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा रोमांटिक पर्सन होंगे और ये आपके लिए बहुत अच्छा है कि आपके जो पर्सन है वो आपका केयर भी करेंगे एज वेल एज बहुत ज़्यादा रोमांटिक कनेक्शन भी होगा, ठीक है। वो पर्सन बहुत ज़्यादा जेंटल इंसान होंगे और आपके साथ बहुत सारा रोमांस करेंगे, ठीक है। अगर आप अपने फर्स्ट सेकंड थर्ड मैरिज में खुश नहीं रहे, अच्छे पार्टनर नहीं मिले, अब आपको अच्छे पार्टनर मिलेंगे। या फिर अगर आप सिंगल ही हैं, फर्स्ट मैरिज होने वाला है, तब तो बहुत ही अच्छी बात है, आपके लिए ताली बजनी चाहिए, है ना। यहाँ पे आपके जो पर्सन है वो बहुत अच्छे इंसान होंगे, वो इन्फ्लुएंसर भी हो सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे साइकोलॉजिस्ट, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, इस पर्सन की एनर्जी दिखाई दे रही है। इनको पता है कि कैसे किसी के दिमाग को कंट्रोल किया जा सकता है, कैसे किसी के दिमाग को पढ़ा जा सकता है। ये सारी क्वालिटीज़ इस पर्सन के अंदर कूट कूट कर भरी है। और साथ साथ ये बुक्स पढ़ते हैं, इनको काफ़ी नॉलेज भी दिखाई दे रहा है कि इनके अंदर होगा विजडम। इस पर्सन को जैसे लग रहा है कि खाना बहुत खाना पसंद होगा। अब ऐसा नहीं है कि कुछ सोचते होंगे कि हेल्दी खाओ, ये खाओ, ये पर्सन बहुत खाते होंगे, मतलब फिट एंड फाइन होंगे, जिम जाने वाले पर्सन भी होंगे। एट द सेम टाइम ये खाना बहुत खाते होंगे। जैसे कि मुझे ऐसा लग रहा है हेल्दी पे ज़्यादा ध्यान देते होंगे, लेकिन कभी दोस्तों के साथ कहीं बाहर चले गए या आपके साथ कहीं बाहर जा रहे हैं तो ये पर्सन बहुत सारा फास्ट फूड, बाहर का खाना या रेस्टोरेंट में खाना करेंगे। अब देखिए ये आपके लिए भी बहुत अच्छी बात है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि आप भी चटपटा खाना बहुत पसंद करते हैं और आपके पर्सन भी चटपटा खाना बहुत पसंद करेंगे। कुछ लोगों के futurespouse ऐसे होते हैं कि कंट्रोल करते हैं, तुम्हें अपने फिगर मेंटेन करनी है, ठीक है, तुम्हें अपने फिगर को मेंटेन करके रखना है, तुम्हें अपने फिजिकल अपीयरेंस को बहुत अच्छा बना के रखना है, चेहरे पे कोई पिंपल्स नहीं आना चाहिए। ऐसे भी बहुत सारे होते हैं futurespouse, ठीक है, हस्बैंड वाइफ। लेकिन आपके जो पर्सन है ये कभी भी आपको लेकर, मतलब लुक्स को लेकर जज नहीं करेंगे। मैं आपको क्यों बता रही हूँ कि बहुत खाते होंगे, क्योंकि ये पर्सन भी आपके ऊपर कभी ड्रॉप नहीं दिखाएंगे, मतलब आपको कंट्रोल नहीं करेंगे कि तुम्हें ये नहीं खाना, तुम्हें वो नहीं खाना, तुम्हें सिर्फ पानी पे रहना है, तुम्हें सिर्फ क्यूकम्बर पे रहना है, ऐसा नहीं है। ये पर्सन आपको अपनी ज़िंदगी को जीने देंगे, जैसे आपकी फैमिली आपको जीने देती है, जैसे कि आपकी फैमिली आपको अप्रिशिएट करती है ना कि तुम्हें जो खाना खाओ, तुम्हें जैसे रहना है रहो। मतलब जब हम अपने फैमिली में होते हैं तो अपने अगलीएस्ट साइड को भी रखते हैं, तो भी लोग उतना ही प्यार करते हैं। वैसे ही मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि अगर आप बिना मेकअप के भी हो गए, एकदम नॉर्मल हो गए, तो भी आपके पर्सन आपको उतना ही प्यार करेंगे, उतना उससे कहीं ज़्यादा आप क्यूट लगोगे इस पर्सन को। जब आप सोकर भी उठोगे या विदाउट मेकअप भी होगे तो भी आप बहुत ज़्यादा अच्छे लगोगे। तो ये पर्सन कभी भी आपके खाने पे, आपके पैसे पे या किसी भी चीज़ पे या आपके प्रोफेशनल लाइफ में आपको कंट्रोल कर रहे हैं, ऐसा मुझे नहीं दिखाई दे रहा, ठीक है। ये आपको खुशी खुशी एकदम फ्रीडम दे रहे हैं, जो करना है करो लाइफ में, लेकिन कुछ गलत मत करना, मैं तुम्हें हमेशा गाइड करूँगा, राइट पाथ पे रखूँगा और कुछ ऐसा करना जिससे सभी लोग बहुत ज़्यादा प्राउड फील करें, ठीक है। तो ये चीज़ है। देखिए मुझे ऐसा लग रहा है कि शादी के बाद ऐसा हो सकता है कि आप दोनों मिलके अपने घर को चला सकते हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि इनकी सैलरी बहुत अच्छी होगी, लेकिन आपका भी मन होगा कि मैं भी कुछ करूं, मुझे भी नेम फेम मिले ना, तो आपके पर्सन आपको पूरा सपोर्ट कर रहे हैं कि आप भी कुछ करें अपने लाइफ में, ठीक है। हो सकता है सिफारिश पे वो नौकरी भी आपको लगवा दे, ऐसे भी मुझे यहाँ पे एनर्जी दिखाई दे रही है। तो आपके जो पर्सन है उनको म्यूज़िक भी बहुत पसंद होगा। इनके घर में कभी आप जाओगे ना, शादी होकर तो जाओगे ही, वैसे भी कभी आप मिलने जा रहे हो, जैसे आप मेल पर्सन देख रहे हैं मिलने जा रहे हैं, तो आप उनके घर पे देखेंगे बहुत सारे म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट है, सभी लोग म्यूज़िक में इन्वॉल्व है, ठीक है। म्यूज़िक में बहुत बड़ा मतलब इनका हो सकता है कि नाम हो, इनके फैमिली का बहुत बड़ा नाम हो, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ दिखाई दे रहा है। तो म्यूज़िक से रिलेटेड इनकी बहुत सारी लाइक मुझे ऐसा लग रहा है कि फैमिली हो गए, भाई बहन हो गए, सब लोग बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होंगे और ये लोग बहुत ट्रूथफुल इंसान हो सकते हैं, इनकी फैमिली वाले भी और ये खुद भी, ठीक है। ये चीज़ भी मैं यहाँ पे नोटिस कर रही हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपकी एनर्जी है कि ये पर्सन म्यूज़िक किए हो, हॉबी किए हो, अपनी कुछ भी किए हो, लेकिन उसके साथ साथ ये पर्सन अपनी पढ़ाई भी बहुत अच्छे तरीके से किए होंगे, अपनी पढ़ाई को कंप्लीट कर रहे होंगे। कुछ लोगों के लिए ऐसा भी हो सकता है, मतलब ऐसा हो सकता है ये साइड से कुछ जॉब करके हायर एजुकेशन के लिए भी बढ़ रहे हो आगे। हो सकता है कि आपकी love marriage हो उस पर्सन से, आप फाइव डेज़ या फाइव मंथ या टू मंथ्स के अंदर मिलो, तो love marriage के चांसेस पाइल टू आपके बहुत दिखाई दे रहे हैं। जैसे कि इस पर्सन को पहले बहुत अच्छे से समझना, इस पर्सन के साथ उठना बैठना, हायर एजुकेशन के लिए जाना, नए कोर्सेज में इनरोल करना, पढ़ाई करना, बहुत सारी क्रिएटिव वर्क इस पर्सन के साथ करना, एक दूसरे के लिए क्या बनना, लवर बन जाना, एक दूसरे का बहुत ज़्यादा प्यार करना, ठीक है। चाहे आपके कितने भी फ्रेंड्स हो, इनके बिना आपको मन नहीं लगेगा, ऐसा आप दोनों के बीच में पहला रिलेशन होगा। उसके बाद आपकी शादी होगी इस पर्सन के साथ। आपके जो पर्सन है ना, वो पर्सन जो है हो सकता है कि कुछ लाइक अपना कुछ प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं, कॉस्मेटिक प्रोडक्ट। ये पर्सन हो सकता है कि कॉस्मेटिक सर्जन वगैरह में भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है, लेकिन या फिर हो सकता है ये अपना कुछ प्रोडक्ट लॉन्च करना चाहते हैं, ये इनका सपना हो सकता है, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि इंटेलिजेंट बहुत होंगे, रह रह के इस पर्सन को बहुत सारे आइडियाज़ आते रहते होंगे और मतलब बेफिजूल आइडिया नहीं होते होंगे, एकदम परफेक्ट आइडिया होते होंगे, जो कि इंसान के लिए, ह्यूमन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पर्सन बहुत रॉयल फैमिली से भी बिलोंग करते होंगे, ऐसा मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ये अपने लाइफ में बड़े-बड़े थिंकिंग क्यों करते हैं? क्योंकि इनको पता है मेरे लाइफ में पैसे की प्रॉब्लम नहीं है, मैं जो चाहूँ वो कर सकता हूँ, इसलिए बड़े-बड़े प्लानिंग करते होंगे। और ये बहुत ही इंटरटेनिंग होंगे, बहुत ज़्यादा हंसाने वाले, सेंस ऑफ ह्यूमर बहुत अच्छा होगा, या बहुत ज़्यादा प्यार करने वाले, बहुत खुश रखने वाले, इनका पसंद बहुत ज़्यादा डिफरेंट और आपसे हो सकता है मैच करे, ठीक है। वो सारी बातें यहाँ पे दिखाई दे रही है।
तो आपके ये जो पर्सन है ये अपने में भी लीन रहते हैं, उसके साथ साथ ये एल्डर्स हो गए उनकी भी रिस्पेक्ट करते हैं, अपने एंसेस्टर को बहुत ज़्यादा याद करते हैं। कभी भी आपके साथ बैठेंगे तो अपने एंसेस्टर के बारे में डिस्कस करेंगे, बताएंगे, ये कोई प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं उसके बारे में बताएंगे, अपने फ्रेंड्स फैमिली के बारे में बताएंगे, ठीक है। और फ्रेंड्स फैमिली कैसे हैं, किससे बच के रहने की ज़रूरत है, कौन तुम्हारे लिए अच्छे होंगे, वो सब आपको बताएंगे ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ दिखाई दे रहा है कि आपके जो पर्सन है वो आपको हमेशा कैंडल लाइट डिनर पे भी ले जाया करेंगे, ये आपके हर एक क्वेश्चन का आंसर दिया करेंगे, ठीक है। और कभी इनको पूछना होगा तो डायरेक्टली पूछा करेंगे। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि एक गुड रिलेशनशिप जैसा होना चाहिए, वो चीज़ यहाँ पे हो सकता है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि बच्चे भी काफ़ी आपके हो सकते हैं, तीन चार तो होंगे ज़रूर। और यहाँ पे जब आपकी लाइफ में बेबीज़ आएंगे ना, तो बेबीज़ आने के बाद समथिंग मोर वंडरफुल आपके रिलेशनशिप में चीज़ें ऐड होंगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपका ज़ोडिएक साइन स्कॉर्पियो है। तो देखिए यहाँ पे आपके जो पर्सन है वो इंसान बहुत ही ज़्यादा लाइक कह सकते हैं कि ऐसी एनर्जी होगी ना इस पर्सन के अंदर कि लाइक बहुत इनोसेंट बन रहे हैं, इनोसेंट बन रहे हैं, लेकिन ये अपने काम को पूरा करा रहे हैं, ठीक है। इनोसेंट बन सकते हैं, मतलब एक्टिंग बहुत अच्छे से आता होगा इनको, एक्टिंग करना, ठीक है। इसमें बहुत ज़्यादा ये पर्सन शार्प माइंडेड होंगे, तेज होंगे, ठीक है। उसके साथ साथ मतलब ये किसी का बुरा नहीं चाह रहे, लेकिन अपने काम को अगर इनको करवाना है तो ये कुछ भी कर गुजरेंगे, मतलब इनका काम इनके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये चीज़ भी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब देखिए यहाँ पे कुछ और भी पॉइंट्स मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपके ये जो पर्सन है ये अपने लाइफ में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रैटेजी के साथ चलने वाले इंसान है। ऐसा नहीं कि अभी कुछ कर लिया कल कुछ कर लिया, नहीं, इन्होंने एक महीने का प्लानिंग कर लिया उस पर वर्क करेंगे, ऐसे इस पर्सन की एनर्जी दिखाई दे रही है, ठीक है। इधर उधर करने वाले इंसान नहीं है। उसके बाद मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपके जो पर्सन है इनका ज़ोडिएक साइन एरिस भी हो सकता है। आपके पर्सन जो है कोई भी काम को बहुत एक्सट्रीम लेवल पे करते होंगे, ये लीडर होंगे, जहाँ भी कुछ भी काम करते होंगे इनको लीड ही करना पसंद है, ठीक है। ये किसी के अंडर काम कर ले ऐसा हो नहीं सकता। उसके बाद आपके जो पर्सन है ये पर्सन बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट रहना पसंद करते हैं, ठीक है। किसी के अकॉर्डिंग चलने वाले ये पर्सन है नहीं, इनको ऐसा है कि हाँ मैं चलूँगा तो मैं अपने अकॉर्डिंग चलूँगा, ठीक है। बहुत डीपली एम्पैथेटिक इंसान हो सकते हैं, ठीक है, डीपली एम्पैथेटिक इंसान होंगे, दूसरे के प्रॉब्लम को समझेंगे, ठीक है। लेकिन ये कभी भी अपने प्रॉब्लम को किसी और से डिस्कस नहीं करते होंगे, मतलब ये चाहते होंगे कि मैं क्यों किसी से अपने डिस्कशन करूं, लोग बाद में मजाक उड़ाएंगे तो। तो यहाँ पे ये चीज़ कहा जा रहा है कि आपके ये पर्सन बहुत करेजियस होंगे, सेल्फ सेंटर्ड इंसान होंगे, प्रैक्टिकल होंगे, और कुछ इनके अंदर सिक्स सेंस मुझे टाइप दिखाई दे रहा है। जैसे कि ये पर्सन एक लाई डिटेक्टर पर्सन, मतलब कि एक्सेलेंट स्पाई हो सकते हैं। जैसे कि अगर आपसे शादी करने वाले हैं, आपने कमिटमेंट दिया, इन्होंने कमिटमेंट दिया, तो ऐसे कमिटमेंट नहीं देंगे। पहले ये पर्सन आपको समझेंगे कि आप कितना झूठ बोलते हो, आप कितना सच्चे हो, आप कितना लॉयल है इस पर्सन के साथ। तो इस पर्सन के अंदर बाई बर्थ नेचुरली कह सकते हैं या यूनिवर्सल गिफ्ट कह सकते हैं जो कि इनको मिला है, लाई डिटेक्टर, मतलब समझ जाना, झूठ को पकड़ लेना, ठीक है। और किसी को बेवकूफ़ बना देना, वो वाली एनर्जी भी है। तो बहुत ज़्यादा एक्सेलेंट पर्सन, एक्सेलेंट स्पाई कह सकते हैं। ये पर्सन आपसे शादी करने से पहले आपको बहुत ज़्यादा देखेंगे, स्टॉप करेंगे, ठीक है। अ, हो सकता है फेक अकाउंट बना के कुछ भी, लेकिन आपको देखेंगे कि आपके वीडियोस पे कौन कमेंट किया, फोटो पे कौन कमेंट किया, रील्स है उस पर कौन कमेंट, सब कुछ पहले देखेंगे। आप इनके लिए परफेक्ट लगोगे, ये पर्सन डेफिनेटली आपके लिए आगे बढ़ेंगे, ठीक है। ये जो पर्सन है, ये पर्सन जो है, अ, बहुत अट्रैक्टिव होंगे, इसमें कोई शक नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये पर्सन अपने बॉडी का, अपने लुक्स का बहुत ज़्यादा ख्याल रखने वाले पर्सन भी होंगे। उसके बाद मैंने आपको बताया कि लियो इस पर्सन का ज़ोडिएक साइन होगा, बहुत ऑर्थोडॉक्स इस पर्सन की एनर्जी है। देन ये पर्सन बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव एंड ब्यूटीफुल तो होंगे ही होंगे, इसमें कोई शक नहीं है। अगर आपके मन में ये डर होता है कि पता नहीं कोई अच्छे मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, क्यों नहीं मिलेंगे, ऑफ कोर्स मिलेंगे, ठीक है। इतने ज़्यादा ब्यूटीफुल होंगे कि ये आपको क्या अपने तरफ के सारे लोगों को अट्रैक्ट कर जाएंगे। ऐसे इस पर्सन की एनर्जी दिखाई दे रही है। और ये पर्सन के लिए इनका रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, इसमें कोई शक नहीं है। आपको रिस्पेक्ट इस पर्सन का करना होगा, ये भी करेंगे और आपको भी करना होगा, ठीक है। यही इनका सबसे बड़ा आपसे क्या हो सकता है, एक्सपेक्टेशन हो सकता है। उसके बाद यहाँ पे ये पर्सन आपको आपकी गलतियों के लिए भी माफ़ किया करेंगे। ये ऐसे होंगे ना कि पहले बहुत टॉलरेट करने की कोशिश करते होंगे चीज़ों को, जब टॉलरेट नहीं होता होगा तब ये आग बबूला होते होंगे, तब ये गुस्सा होते होंगे, ठीक है। ये पर्सन बहुत एक्टिव रहने वाले पर्सन है, ठीक है। और उसके बाद बहुत कूल रहने वाले पर्सन, एकदम कूल कूल टाइप रहने वाले पर्सन है, ठीक है। किसी भी पर्सन के बातों को एकदम लाइटली लेते होंगे, इनको कुछ, इनका कुछ इंपॉर्टेंट बात है तो उस पर ध्यान देते होंगे, लेकिन बाकी सारे लोगों को उनकी बातों को बहुत लाइटली लेने वाले इंसान है। मतलब जैसे कि कोई बहुत इंपॉर्टेंट अच्छा बात किया तो उसको डेफिनेटली अच्छे से सुनेंगे, उस पर वर्क करेंगे। लेकिन अगर इनको कोई डीमोटिवेट कर रहा है, प्रताड़ित करने की कोशिश कर रहा है, उसको तुरंत आउट कर देने वाले ये पर्सन है, ठीक है। इस तरह की इस पर्सन की एनर्जी दिखाई दे रही है। देखते हैं कि इन लॉस के साथ आपका कनेक्शन कैसा रहेगा। थोड़ा पॉजिटिव रहिए आप सभी लोग, अलाइन हो जाइए। Please God give me accurate message बताइए। जो भी मेरे व्यूअर्स पाइल टू देख रहे हैं, जिनका बर्थडे जुलाई से दिसंबर के बीच में आता है, या card door to romance choose किया है, बताइए इन लॉस के साथ कैसा कनेक्शन होगा। देखिए personal reading के लिए कांटेक्ट कर लीजिए मेरे Gmail और इंस्टा आईडी के थ्रू। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Gmail एंड इंस्टा आईडी का जेन्युइन लिंक दिया गया है, उसे क्लिक करेंगे तो आप जेन्युइन इंस्टा आईडी पे पहुंच जाएंगे। किसी भी टॉपिक पे आप personal reading ले सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और देखिए personal reading पे आपका ग्रेटेस्ट डिस्काउंट ऑन हो चुका है। जो भी personal reading नहीं ले पा रहे थे वो सभी लोग personal reading अब ले सकते हैं, ठीक है। तो आप जरूर जल्दी से कॉन्टैक्ट कीजिए और अपनी बुकिंग कीजिए, स्लॉट जो है लिमिटेड है। तो यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है टेन ऑफ कप्स। ये तो बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी आ चुकी है आपके लिए। यस डेफिनेटली मुझे यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है कि आपका मैरिड लाइफ इन लॉस के साथ भी कनेक्शन देखिए कितना सुंदर होगा, ठीक है। यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है love marriage होगा। love marriage में थोड़े बहुत तो डिफरेंस होंगे आपके, है ना। डिफरेंस होने के बाद भी आपके जो इन लॉज हैं आपको एक्सेप्ट करेंगे, आपकी बेबीज़ होंगे उसको भी दिल से एक्सेप्ट करेंगे। तो यहाँ पे काफ़ी फ्रेंडली कनेक्शन आपके इन लॉज के साथ भी हो सकता है, ठीक है। उसके बाद इन लॉज के साथ कनेक्शन होगा आपका नाइन ऑफ पेंटिकल्स। आप जब वर्क करोगे, काम करोगे तो वो लोग बहुत प्राउड फील करेंगे, बहुत अच्छी बात है। आपका रिच होना उनको बहुत प्राउड फील कराएगा, या फिर आपका हार्ड वर्क करना उनको बहुत ज़्यादा प्राउड फील कराएगा। यहाँ पे इन लॉज खुद भी बहुत ज़्यादा सब इंडिपेंडेंट एंड रिच हो सकते हैं, मेहनत करने वाले हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की बहुत ज़्यादा पूजा पाठ रिलीजियस टाइप ये लोग होंगे, ठीक है। हर वक्त आप देखोगे घर में कोई ना कोई पूजा कर रहा है, कोई आरती कर रहा है, ठीक है। तो इस तरह का चलेगा, मेडिटेशन वगैरह, अच्छी बात है। वाओ, wheel of fortune की एनर्जी है आपकी, तो किस्मत बदलने वाली है, ठीक है। हो सकता है कि आपका पहला जो मैरिज रहा है, या फिर अगर आप सिंगल ही है, हो सकता है कि फैमिली वालों ने, इन लॉज ने एक्सेप्ट नहीं किया, या फिर बहुत सारे आपके मैरिज प्रपोजल आए लेकिन वो मैरिज प्रपोजल रह गए, इन लॉज ने पसंद नहीं किया, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ है कि अब आपकी किस्मत बदल रही है, क्योंकि आपकी किस्मत में लिखा था अच्छे इन लॉज का आना, इसलिए हो सकता है बहुत ज़्यादा रिजेक्शन मिला, ठीक है। मैं आपको बताऊंगी कुछ रेमेडीज़ जिससे आप आगे आने वाले टाइम में, फ्यूचर में रिजेक्शन वगैरह से बच सकते हो, ठीक है। क्योंकि आप रिजेक्शन देख देख के परेशान हो चुके हैं, अब आप चाहते हैं कि आपको एक स्टेबल मैरिड लाइफ मिले, कोई ना कोई एक्सेप्ट करे या फिर आप किसी को एक्सेप्ट कर ले, क्योंकि हो सकता है आप खुद भी रिजेक्ट करते हो क्योंकि आपको पसंद नहीं आते। तो यहाँ पे एक्चुअली में आपकी किस्मत में लिखा है कि काफ़ी अच्छे फैमिली मेम्बर भी मिलेंगे, ठीक है। इसलिए शायद बहुत सारा रिजेक्शन आप फेस किए। सिक्स ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है यहाँ पे। मुझे ऐसा लग रहा है कि इन लॉज से आप काफ़ी दूर रहोगे, मतलब एक होता है ना कि साथ में रहना, वो चीज़ मुझे यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा। इन लॉज से दूर रहने के चांसेस, मतलब दूसरे जगह पे रहने के चांसेस ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं। अब मैं आपको बताती हूँ रेमेडी क्या ज़रूरी है जानना, कौन सा रेमेडी आपके लिए ज़रूरी होगा। ओके, मतलब हो सकता है कुछ टाइम तक आप रहोगे मतलब अपने इन लॉज के साथ, उसके बाद आपको किसी कारण की वजह से वहाँ से जाना पड़ेगा। देखिए, to avoid delay in marriage a girl should wear offer water to people for 43 days. यहाँ पे ये चीज़ कहा जा रहा है कि अगर आप चाहते हैं मैरिज में जो डिले हो रहे हैं उसको अवॉइड करना, चाहे आप गर्ल हो या बॉय हो, आप जो है पीपल के पेड़ में 43 डेज के लिए लगातार आपको पानी डालना है, ठीक है। उसके बाद क्या है, मन से डालना है, पॉजिटिव होकर डालना है, ठीक है। आप चाहे तो 16 सोमवार का फास्टिंग कर सकते हैं। उस वक्त आपको लॉर्ड शिवा का ध्यान करना है और उनको कहना है कि मेरी शादी जल्दी से करा दे, और जो भी विशेज़ आपकी है उस दौरान अपने सारे विशेज़ भी मांग लीजिएगा, वो भी आपका पूरा होगा। बाथिंग आप लेते हो, डेफिनेटली लेते हो, उसके बाद आपको गुड फ्रेगनेंस यूज़ करना है और कभी भी बाथिंग स्किप नहीं करना है, ठीक है। चाहे आपका ईथर हो या नाइस परफ्यूम हो, जो भी आपको अच्छा लगे, लेकिन अपने बॉडी पे डालना है।
उसके बाद यहाँ पे है कि देखिए बात यह है कि बहुत ज़्यादा मैरिज नेगोशिएशन होता है, प्रॉब्लम्स होते हैं, घर पे आप गए और शादी के बाद चल रही है, उस वक्त आपको अपने बाल खोल के जाने हैं, गर्ल्स के लिए है, ठीक है, और बहुत ही स्माइल लेकर चेहरे पे आपको स्वीट्स ऑफर करने हैं। अगर आप मेल देख रहे हैं तो आप अपने बाल तो नहीं खोलेंगे, लेकिन हाँ अपने इन लॉज को स्वीट्स ऑफर ज़रूर करेंगे, कुछ गिफ्ट्स दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे डोनेट करना है आपको क्लॉथ्स, अगर आप कर सकते हैं, क्षमता है तो डेफिनेटली कीजिए। और फोर वीक लगातार करना है, मैं आपको बताती हूँ कैसे। जैसे मंथ आ गया, मंथ में फोर वीक है तो चार बार ही करना है, वीक में एक बार। जैसे फ्राइडे को कर रहे हैं तो फ्राइडे को कीजिए, नेक्स्ट वीक में भी फ्राइडे को कीजिए, थर्ड वीक में भी फ्राइडे को कीजिए और फोर्थ वीक में भी फ्राइडे को कर लीजिए। कुछ भी कर सकते हो, या आपकी क्षमता के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन क्लोथ्स डोनेट करने हैं। क्लोथ्स में कुछ भी हो सकता है, चाहे मास्क ही हो गया हो, ठीक है, या फिर रुमाल ही हो गया हो, कुछ भी हो गया हो, ठीक है, या टी शर्ट हो गया हो, कुछ भी। यूज़ हल्दी इन योर डाइट और बाथ। अपने बाथ में थोड़ा सा जो बाथिंग वाटर होता है उसमें थोड़ा सा आप टर्मरिक पाउडर मिक्स करके कर सकते हैं, वन वीक में वंस वन टाइम, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे चाहे तो आप रेड चुन्नी, सिंदूर या रेड बैंगल्स जो है आप ऑफर कीजिए। मतलब जब आप जाते हैं मंदिर, ठीक है, गॉडेस पार्वती, दुर्गा माँ, उनको जो है आप जाके वहाँ पे जो भी होते हैं उनको आप दे सकते हैं, ठीक है। ये करना है आपको। उसके बाद चैंट करना है आपको शिवा एंड पार्वती वर्ड्स, ठीक है, ये चीज़ कहा जा रहा है। इससे आपका जो मैरिज में दिक्कतें आ रही है वो ख़त्म होंगी। और राम चरित्र मानस का जो पैसेज होता है वो भी आप पढ़ सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपकी शादी में जो भी रुकावट आ रही है वो जल्दी ख़त्म होगा। और जो बाल कांड है, ठीक है, वो भी आप कर सकते हैं, जो कि शिव पार्वती के मैरिज से रिलेटेड होता है, तो वो भी आप कीजिए ज़रूर, ठीक है। तो ये सारे ब्यूटीफुल आपके लिए क्या है, रेमेडीज़ है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपके जो पर्सन है उनका प्रोफेशन क्या हो सकता है। प्रोफेशन देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपके पर्सन बैंकर, लोन ऑफिसर हो सकते हैं या चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर हो सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपके पर्सन का प्रोफेशन है health educator, biological technician, physical therapist, genetic counsellor और बायोकेमिस्ट हो सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपका है attendant, sportsman, priest, paramedic, industrialist या फिर थेरेपिस्ट। आपके पर्सन जो है स्टेट पीसीएस ऑफिसर भी हो सकते हैं। और देखते हैं गाइडर। देन यहाँ पे आपका है सिविल सर्वेंट हो सकते हैं आपके पर्सन, मे बी आपके पर्सन एक यूट्यूबर भी हो सकते हैं, brand ambassador, community outreach manager. और देख लेते हैं आपके जो पर्सन है वो एक्साइज इंस्पेक्टर भी हो सकते हैं, ठीक है, बैंक पीओ हो सकते हैं, कोरियोग्राफर हो सकते हैं, public relation manager, event coordinator, event manager. Then यहाँ पे आपका है photographer, body builder, architect, librarian या सिंगर। और देख लेते हैं, please God give me accurate message. Robotic engineer, hardware engineer, algorithm engineer या एरोनॉटिकल इंजीनियर। एंड लास्ट आपका है okay secretary, electrician, soldier, forest ranger officer या फिर सेल्स पर्सन हो सकते हैं। तो ये सारे जो है आपके पर्सन के प्रोफेशन हुए, ठीक है। अब मैं कुछ कार्ड्स लेकर बताऊंगी कि क्या आपका भाग्य उदय होगा या नहीं। आपके पर्सन जब आपसे शादी करेंगे, आपके लाइफ में आएंगे तो किस तरीके से चेंजेस होंगे, कैसे भाग्य उदय होगा अगर होगा तो। तो देखते हैं, पॉजिटिव रहिए। Please God give me accurate message, भाग्य उदय होगा या नहीं। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, एक कार्ड और फोर्थ, ठीक है। एंड यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है वो है आपका ओ माय गॉड, यहाँ तो डिवाइन हीलिंग का कार्ड है। तो यहाँ पे सबसे बड़ा यहाँ पे बिग यस है कि यस, जिससे आपकी शादी होगी, जब भी आपकी शादी होगी, जिनसे आपकी शादी होगी, आपका डेफिनेटली डिवाइन हीलिंग होगा। मतलब कि यहाँ पे एक बहुत बड़ा यस यूनिवर्स की तरफ से निकल कर आया है कि या आपके लाइफ में भाग्य उदय होगा। और कैसे होगा वो भी मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पे ऐसा हो सकता है कि आपको बहुत ज़्यादा कभी रिस्पेक्ट मिला नहीं, तो यहाँ पे आपके हो सकता है कार्मिक पार्टनर ने कभी आपकी रिस्पेक्ट नहीं की, डिवोर्स हुआ हो सकता है उसने कभी नहीं किया, लेकिन इन फ्यूचर जिसके साथ आप होगे वो आपकी एनर्जी को रिचार्ज कर रहे हैं, आपको रिट्रीट कर रहे हैं, री एनर्जाइज कर रहे हैं। जो ट्रस्ट आपका खो चुका था मैरिज को लेकर वो रिगेन हो रहा है, क्योंकि वो इंसान आपको हील कर रहे हैं। कैसे ये आपका भाग्य उदय लेकर आ रहे हैं, तो ये पर्सन आपको बहुत सपोर्ट कर रहा है, जैसे भगवान यूनिवर्स सपोर्ट करते हैं आपको, ठीक है, वैसे ही ये पर्सन आपको सपोर्ट करेंगे। आपको हर एक बात पे ये पर्सन हील करेंगे, प्रोटेक्ट करेंगे। आपका तबीयत ख़राब है उस वक्त आपके साथ होंगे, प्यार करेंगे, समझेंगे। ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट ये है कि कोई आपके साथ हो या ना हो, आपके ये जो पर्सन है वो आपके साथ, ठीक है, बिल्कुल आपका हाथ थाम के आपके साथ रहेंगे, ये चीज़ यहाँ दिखाई दे रहा है। उसके बाद यहाँ पे है फेसिंग फियर, आपके सारे मन के डर को वो ख़त्म करने को आ रहे हैं। और देखिए किस तरीके से भाग्य उदय होगा, तो मेजर स्पिरिचुअल चेंजेस आपके लाइफ में होंगे, मन के सारे डर, टेंशन, तनाव, एंजाइटी खत्म हो जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद ये पर्सन भाग्य उदय में लेकर आ रहे हैं हायर लर्निंग। अगर आप अपने पढ़ाई को कंटिन्यू करना चाहते थे लेकिन शादी के चक्कर में शायद आपका पढ़ाई नहीं हो पा रहा, ठीक है, या घर के प्रेशर के वजह से, मतलब घर में प्रेशर डालते होंगे लोग कि शादी करा दे, शादी करा दे, तो आप चा-, जानना ये चाहते हो कि शादी तो कराना चाह रहे हैं पेरेंट्स, तो अगर मैं शादी कर लेती हूँ तो मेरा कुछ आगे होगा या नहीं फ्यूचर में, मैं पढ़ पाऊँगी या पढ़ पाऊँगा या नहीं, अ, मुझे मेरा फेवरेट जॉब, ड्रीम जॉब मिलेगा या नहीं, या फेवरेट लाइफ या ड्रीम लाइफ मिलेगा या नहीं। तो यस डेफिनेटली आपको आपका ड्रीम लाइफ मिलेगा।
अगर आपकी शादी कराई भी जा रही है, अगर आपको बहुत ज़्यादा प्रेशर देख के भी कराया जा रहा है, तो भी आपकी किस्मत में लिखा है भाग्योदय, तो आप शादी कर सकते हैं। बात यहाँ पे ये है कि आपके जो futurespouse होंगे ना, वो किस तरह से भाग्य उदय लेकर आ रहे हैं, वो इंसान आपको आपकी पढ़ाई में, हायर लर्निंग में, हर एक चीज़ में हेल्प करेंगे। जो आप चाहते हो उस चीज़ में वो इंसान हेल्प करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ है कि इस पर्सन के साथ तो आप बहुत कुछ एक्सपीरियंस करेंगे, साथ साथ आप अपने पढ़ाई को आगे कंटिन्यू करना चाहते हैं, ये हायर सेल्फ इंटरेक्ट करना चाहते हैं, योगा मेडिटेशन कुछ भी करना चाहते हैं, नए कोर्सेज करना चाहते हैं, जिम जाना चाहते हैं, आपके पर्सन आपको कभी नहीं रोकेंगे। आपके पर्सन आपको सपोर्ट करेंगे कि तुम जाओ, तुम्हें को फॉरेन जाना है, जहाँ जाना है मैं चलूँगा तुम्हारे साथ, मैं चलूँगी तुम्हारे साथ, तुम्हें जो है अपने हायर लर्निंग को कंप्लीट करना है, ठीक है, और उसमें मैं हूँ तुम्हारे सपोर्ट में, ऐसा यहाँ पे होगा। और इन लॉज भी होंगे सपोर्ट में ही, ठीक है। उसके बाद कैसे भाग्य उदय होगा, तो सोल एक्सपेंशन भी होगा, ठीक है। मतलब आप अभी अपने आप को शायद पाँच परसेंट भी नहीं जाने हो, और इस पर्सन के होने के बाद आप अपने आप को जानना शुरू करेंगे। आपका आपके futurespouse के साथ, आपका आपके इन लॉज के साथ, आपका आपकी फैमिली के साथ जो भी कनेक्शन बना है नहीं, वो स्ट्रॉन्ग कनेक्शन बनेगा और सोल एक्सपेंशन होगा। इस तरीके से आपका भाग्य उदय होगा, ठीक है। बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें आप अपने लाइफ में कर पाओगे, वो एबिलिटी आपके अंदर आ जाएगी, ऐसा मुझे यहाँ पे क्लियरली दिखाई दे रहा है। उसके बाद मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपके जो पर्सन है उनका लव लैंग्वेज क्या है, ठीक है। सो पॉजिटिव हो जाइए क्योंकि बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी है यहाँ पे आपके लिए। सबसे पहले है यहाँ पे आपका ये पर्सन जो है ना, कभी भी वीकेंड होगा तो ये पर्सन आपके साथ प्लानिंग करेंगे, और ये पर्सन को जैसे लव लैंग्वेज इनका होगा, पहले तो वीकेंड प्लान करना, कोई ब्यूटीफुल नेचर प्लेस पे चले जाना, और ये पर्सन आपको एक रिलैक्सेशन जो है मसाज दे सकते हैं, ठीक है, और काफ़ी अच्छे से मसाज किया करेंगे, वो चीज़ दिखाई दे रहा है, इनका लव लैंग्वेज होगा। ये पर्सन आपके लिए कुछ अच्छा खाना बनाया करेंगे, ठीक है, अपने हाथ से बनाकर खिलाएंगे। हो सकता है हमेशा ना बनाकर खिला पाएँ, लेकिन अप-, आपके फेवरेट मील को ये पर्सन, अ, कि बाहर से ऑर्डर करके नहीं बल्कि अपने हाथों से बना के खिलाया करेंगे। ये भी इनका लव लैंग्वेज है। दूसरा इनका लव लैंग्वेज है कि ये जो पर्सन है आपको हमेशा कुछ ना कुछ सरप्राइजेस गिफ्ट दिया करेंगे। जैसे कि ये पर्सन आपको सरप्राइज डेट पे ले जाया करेंगे, ठीक है, कैंडल लाइट डिनर पे ले जाया करेंगे, वो भी आपके फेवरेट रेस्टोरेंट में। और ये जो पर्सन है आपको हमेशा हार्टफेल्ट लव लेटर दिया करेंगे। कहीं बाहर जा रहे हैं तो आपको स्पेशल फील कराने के लिए कि आप इनको दिन भर याद करते रहें, वो कुछ अच्छा सा ब्यूटीफुल सा लेटर लिखकर आपकी तरफ छोड़ देंगे। ये पर्सन आपको सेफ फील कराएंगे, नर्चर करेंगे, अडोर करेंगे और आपका ख्याल रखेंगे। ये इनका लव लैंग्वेज है। एक लास्ट है वो है आपका ये पर्सन जो है आपको हमेशा कुछ ना कुछ सरप्राइजेस दिया करेंगे कहीं भी बाहर जाने से पहले, ठीक है। हो सकता है कि कुछ प्रोजेक्ट पे काम करना है, कुछ डील करना है, उसके लिए एक सप्ताह के लिए बाहर गए तो बहुत सारे आपके लिए सरप्राइजेस आपको दे देंगे। उसके साथ साथ बहुत सारे छोटे छोटे काइंड हार्टेड नोट्स लिखेंगे ताकि आप उसको उस वीक तक पूरे पढ़ते रहो, ठीक है। तो ये लव लैंग्वेज होगा आपके futurespouse का। देखते हैं इस पर्सन का नेम इनिशियल क्या है। सबसे पहले तो जे है, जेड है, please God give me accurate message, T W N, please God give me accurate message, U F I, three last H S and last one is P. तो ये सारे जो है नेम इनिशियल हो गए। अब मैं आपको बताऊंगी कि आपके जो पर्सन है वो कौन से स्टेट के हैं। Please God give me accurate message, कौन से स्टेट के होंगे पाइल टू के पर्सन। देखिए personal reading पे आपका ग्रेटेस्ट डिस्काउंट है, ठीक है। तो आप जल्दी जल्दी अपनी बुकिंग कीजिए, आज से ऑन हुआ है आपका ये ग्रेटेस्ट डिस्काउंट और आप जैसे चाहते हो वैसे आपको डिस्काउंट मिलेगा। तो इस वजह से आप सभी लोग अब अपनी personal reading बुक कर सकते हैं, ठीक है। उड़ीसा, हिमाचल प्रदेश, स्क्रीन पे शो किया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी Gmail एंड इंस्टा आईडी का जेन्युइन लिंक है, उससे पहुंच जाएंगे क्लिक करके आप, ठीक है। त्रिपुरा, चंडीगढ़, पंजाब, तेलंगाना, और देखते हैं कहाँ के होंगे ये person. Lakshadweep, Manipur, Assam, Delhi, Madhya Pradesh and last one is Andhra Pradesh, ठीक है। ये सारे स्टेट्स हो गए। अब देखते हैं कि आपके लिए कौन सा कंट्री इंपॉर्टेंट है, कौन से कंट्री के होंगे ये पर्सन। पॉजिटिव रहिए आप सभी लोग। प्लीज गॉड कंट्री बता दीजिए कौन से कंट्री के होंगे इनके पर्सन। सबसे पहले है यहाँ पे आपका ग्रेनेडा। ये पर्सन जो है तुर्की के हो सकते हैं। आपके जो पर्सन है वो आपके ब्लीस के हो सकते हैं, जॉर्डन के हो सकते हैं, ठीक है। एक लास्ट यहाँ से और देखते हैं, वो है आपका हंगरी, ठीक है। देन यहाँ पे आपके पर्सन नेपाल के हो सकते हैं, ऑस्ट्रेलिया के भी हो सकते हैं, रशिया, और देखते हैं Greece, beautiful, Uzbekistan, Kuwait, Poland, Saint Kitts and Nevis, कुछ लास्ट देखेंगे वो है आपका Tonga, Morocco, Pakistan, Fiji and last one is okay, last है इक्वाडोर। तो ये सारे कंट्रीज हैं जहाँ से आपके futurespouse होंगे। अब देखिए ये सारे कंट्रीज जो है ज़रूरी नहीं कि नेशनैलिटी हो, हाँ ये पर्सन आपको लेकर जाया करेंगे ये सारे जगह पे, ठीक है। देखते हैं ये जो पर्सन है आपके लाइफ में कब तक आएंगे।
Please God give me accurate message. Spring season, ठीक है। Please God give me accurate message. बताइए मेरे व्यूअर्स के लिए एक्यूरेट मैसेज दीजिए, थाउजेंड परसेंट एक्यूरेट मैसेज चाहिए मुझे। ओके, दिस वन, मुझे ऐसा लग रहा है कि इस पर्सन का मैरिज प्रपोजल आया है, ठीक है, ये चले गए हैं फिर से वापस आ रहे हैं, ऐसा लग रहा है। हम्म, उसके बाद विद इन नाइन मंथ्स ये आपके लाइफ में आएंगे। ओके ऑलराइट, एक और कार्ड, विद इन टू मंथ्स। देखिए हो सकता है दो महीने के अंदर आ जाए और आपकी शादी विद इन नाइन मंथ्स हो जाए, या फिर समर सीजन में होगी ही होगी, समर सीजन में तो आप मिलोगे। हम्म, ओके, अब देखते हैं कि आपके जो पर्सन है आपको कौन सा सॉन्ग डेडिकेट करना चाहते हैं। पॉजिटिव रहिए आप सभी लोग। सबसे पहले ये दिल दिया गल्ला, इट्स यू, अली का सॉन्ग है। देन यहाँ पे आपका है born to die, Lana Del Rey. Then ये आपको सॉन्ग डेडिकेट करना चाहते हैं okay Harley in Hawaii. Okay, then यहाँ पे आपका है थाउजेंड ईयर। ऑलराइट, दरअसल आतिफ असलम, वास्ते, मेरे रश्क के कमर। और देखते हैं, please God give me accurate message, let's stay together. Then ये पर्सन आपको डेडिकेट करना चाहते हैं बंजा रानी। ओके, ए दिल है मुश्किल, चन्ना मेरे या, एंड यहाँ पे है आपका पसूरी, एंड लास्ट वन इज तुम ही आना। तो ये सारे सॉन्ग्स आपके करंट जो पर्सन है या फिर आपके जो futurespouse है वो आपको डेडिकेट करना चाहते हैं। बहुत सारे लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि पर्सन ऑलरेडी है आपके लाइफ में और बहुत सारी बातें मैच भी की होंगी। अब देखते हैं ये जो पर्सन है फर्स्ट टाइम कहाँ मिलेंगे आपको। अगर मिले हो तो वो भी आपको पता चल जाएगा, मार्केट कि करंट पर्सन है या नहीं, book shop, okay bus stop है वो, ट्रेन स्टेशन है आपका, एंड यहाँ पे फायर स्टेशन है, institute, park, gym, mobile store, other country, gift shop, shoe shop या फिर डिपार्टमेंट स्टोर। इस तरह के प्लेसेस पे आपके पर्सन आपको फर्स्ट टाइम मिलेंगे, ठीक है। तो ये सारे आपके लिए इन्फॉर्मेशन है। होप आपको क्लैरिटी मिली होगी, समझ में आया होगा। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, अलाइन हो जाइए ताकि आपको इस तरह के ब्यूटीफुल रीडिंग हमेशा मिले। और personal reading के लिए कांटेक्ट कर लीजिए मेरे Gmail और इंस्टा आईडी के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे शो कर दिया है। किसी भी टॉपिक पे आप personal reading ले सकते हैं। ओके, सो चलते हैं, बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा, अपने फैमिली का भी। और personal reading पे आपका ग्रेटेस्ट डिस्काउंट ऑन है आज से, तो ध्यान में रखिएगा और बुकिंग जल्दी जल्दी कर लीजिएगा क्योंकि आपको आपके अकॉर्डिंग डिस्काउंट मिल जाएगा। Okay, so bye, take care.